हाँ भाई, तो आज तक हमने जो भी पढ़ा है, जितना भी इंप्लीमेंट किया है कोड के अंदर, वो सब कुछ हमने एक पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के अंदर किया है। चाहे फिर हम वेरिएबल बना रही हूँ अपना कोई, या हमने कोई इंट टाइप का एक एरे बनाया हो, या हमने कुछ स्ट्रिंग बनाई हो, राइट, या फिर हमने कोई फॉर लूप बनाया हो, ओके। और क्या क्या आपने बनाया ये बताओ। जो भी आपने काम किया है वो सब कुछ आज तक आपने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के अंदर किया है, राइट। एक काम आपने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन से बाहर किया है, वो काम क्या किया है आपने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन से बाहर का, वो आपने किया था मेथड, राइट। आज हम इस वीडियो में ये भी देखेंगे बिना पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के हम किसी क्लास का data member, member function that is called method, ठीक है, उसको हम एक्सेस कर पा रहे हैं। ओके, तो एक्साइटेड हो? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में यार, बिना टाइम वेस्ट किए। चलो देखते हैं बाहर की दुनिया, क्लास टेस्ट से बाहर, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन से बाहर। Okay, let's go. This video will be your last video, क्योंकि मैं गारंटी ले रहा हूं इसके बाद OOPs आपका यहां फिट हो जाएगा, ये याद रखना हमेशा के लिए। फिर चाहे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कोई सी भी सीख लेना, आपके OOPs कॉन्सेप्ट हिलेंगे नहीं। इस वीडियो के अंदर क्या क्या है मैं आपको बता दूं, अभी तक यूट्यूब की हिस्ट्री में ऐसी कोई वीडियो नहीं बनी है जिसके अंदर रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ किसी ने डिस्कस किया हो, विद कोड इंप्लीमेंट किया हो, प्लस इंटरव्यू क्वेश्चंस जो प्लेसमेंट के टाइम पे पूछे जाते हैं, प्लस असाइनमेंट्स आपको किसी ने दिए हों। हमेशा स्पून फीडिंग कर दिया, वही टॉपिक्स वही डेफिनेशन कुछ दे दिए ये सब, ठीक है। मैं आपको स्पून फीडिंग से बाहर जाने की बात कर रहा हूँ, क्योंकि एक रियल टीचर का मतलब होता है आपको क्वेश्चन दे देना और उसके बाद आंसर के लिए छोड़ जाना, उसके लिए आप रिसर्च करो, ठीक है, आपकी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करके चले जाना, बस मैं उतना ही काम करूंगा। तो रेडी हो, एक्साइटेड हो? नाउ बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे, मैंने पोल डाला वो भी भाई OOPs की कब वीडियो आ रही है, तो लो फिर आ गई है। और मैं आपको बता दूं हर चीज हम सिस्टमेटिक मैनर में पढ़ेंगे, ठीक है, सारी एक दूसरे से कैसे लिंक है वो सब भी देखने वाले हैं। ऐसे ही नहीं है कोई कहीं से भी कुछ टॉपिक पढ़ा दे रहा हूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मैंने बहुत सालों से पढ़ा रहा हूं, अराउंड छः सात साल हो गए मेरे को, और मुझे पता है कौन सी चीज़ की कब डिमांड है, कैसे पढ़ाई जाती है, वेल स्ट्रक्चर्ड में, बिल्कुल Step By Step पढ़ रहे होंगे इस वीडियो के अंदर। जो मैं आपसे एक बड़ी सी चीज बोल रहा हूं कि हिस्ट्री में आज तक ऐसी कोई वीडियो नहीं बनी है, यस आप जाके देख लो, क्रॉस वेरीफाई कर लो डिस्क्रिप्शन में जो भी मैंने चीजें बोली है, थंबनेल में लगाइए थ्योरी कोड इंटरव्यू क्वेश्चंस जो प्लेसमेंट में पूछे जाते हैं, बहुत बार पूछे गए हैं, ठीक है, मैंने खुद पूछे हैं बच्चों से। और उसके बाद जो असाइनमेंट्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। उसके बाद इसमें मैंने इतने सालों से इतने बच्चों को पढ़ाया है, ठीक है, कभी किसी ने कंप्लेंट नहीं करी है, क्योंकि सबको मैंने well maintain well structured wise पढ़ा है, कब किस टॉपिक की कितनी जरूरत है, उसके बाद वो कैसे एक दूसरे से लिंक है, उस मैनर में पढ़ा है, वो चीजें मैं यहाँ पर वही फॉलो करने वाला हूँ, ठीक है ना। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप फीडबैक जरूर देना कि आपको सारी चीजें समझ आई कि नहीं आई, क्या ये वीडियो वैल्यूएबल थी कि नहीं थी, ताकि आने वाला बच्चा भी चेक कर सके आपके कमेंट से, कोई मेरे फेक कमेंट्स नहीं होंगे, ओके, तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। ये याद रखना, जब भी आप इंटरव्यू में बैठोगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपसे व्हाट इज OOPs नहीं पूछेगा, वो पूछेगा Why We Need OOPs। Actually देखो, किसी भी ज़िंदगी में कोई चीज़ बनी है उसकी कोई ज़रूरत है, ठीक है। जब ज़रूरत है तभी उसको पढ़ा जाता है, उसके बारे में जाना जाता है, राइट। नाउ अगर भूख ना लगे तो इंसान कमाने भी ना निकले, ओके। तो वो ज़रूरत है भूख, इसलिए पैसा है। नाउ तो देखो, OOPs कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, OOPs एक क्या है, कॉन्सेप्ट है। क्या है, कॉन्सेप्ट। अब ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, देखो कुछ कोड लिखा गया है, ठीक है, कोई कोड लिखा हुआ है, कोई सॉफ्टवेयर बना है जिसका कोड बहुत सारा लिखा हुआ है, ठीक है। अब उसको देखो यार, अगर मैं बोलूं हजार लाइन का कोड है, बोले हजार, बोलूं लाख, दो लाख, ठीक है, क्योंकि जब भी आप एक फंक्शनल प्रोग्रामिंग करोगे ना, फंक्शनल प्रोग्रामिंग में क्या होता है, Step By Step नीचे सभी एक ही फाइल में सारा कोड लिखा होता है। अब वो दो लाख लाइन का कोड है, ठीक है, कुछ गलती से कहीं प्रॉब्लम आ गई तो कैसे कहाँ ढूंढोगे, the main impact is that, ठीक है। उसको याद कैसे रखोगे। देखो कोई चीज़ अगर आप पढ़ पाओ तो उसको मेंटेन कर लोगे, ढूंढ भी लोगे, ठीक है, यारी दोस्ती भी हो जाएगी थोड़ी बहुत। तो वही है, एक जो OOPs है ना, वो यारी दोस्ती करवा देता है, किसके साथ, कोड के साथ, ठीक है। OOPs के कॉन्सेप्ट्स जो होते हैं बिल्कुल रियल लाइफ से सिमिलर होते हैं। तो कोड को, सॉफ्टवेयर को बिल्कुल एक रियल लाइफ में बनाने वाला इंसान ही है, ठीक है। एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर सबसे पहले ह्यूमन बीइंग है और वो उसके एनवायरनमेंट में भाई बहन यार दोस्त वैसे ही कुछ है, तो उस, वो कोड से भी वैसे ही बातचीत करना चाहता है, ठीक है, उसी भाषा के अंदर, जिसको अलाउ करता है हमारा OOPs कॉन्सेप्ट, ठीक है। इसकी वजह से कोड हमारा रीडेबल हो जाता है, ठीक है। रीडेबल के साथ साथ सिर्फ बोला गया मतलब रीड करना, समझना, बातचीत हो रही है, इसके लिए बस OOPs को बनाया गया, हाँ बिल्कुल ऐसे समझो। और अगर आप रीड कर पाओगे तो आपको इजी टू अंडरस्टैंड हो जाएगा, ठीक है, एग्जीक्यूशन फास्ट हो जाएगी। नाउ बस इसके लिए नहीं, OOPs की वजह से आपका काम रीयूज में भी आ जाता है। यस, OOPs का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इसलिए भी हम करते हैं यूज़, क्योंकि वो रीयूज़ कर सकते हैं हम कोड। बोला वो तो हम भी कर सकते हैं, ठीक है, आ, जैसे मेथड्स बनाए थे हमने। नाउ अब क्या वो बार बार मेथड्स को, ठीक है, अगर मेरे को दूसरे सॉफ्टवेयर में कोई बना रहा हूँ मैं, फिर मेरे को कहीं ज़रूरत है, या कोई नया फीचर बना रहा हूँ उसमें मेरे को सम की दोबारा ज़रूरत है, तो दोबारा से वो सम का मेथड ले आऊँगा, ठीक है। बोलोगे हाँ रीयूज़ करेंगे, वो कोड हमने लिखा हुआ है उसको लाएंगे कहीं से कॉपी करके फिर पेस्ट कर लेंगे उसमें। अरे कॉपी पेस्ट का मतलब क्या हुआ, रीयूज़ नहीं हुआ, उसका मतलब हुआ आप कॉपी कर रहे हो, ठीक है। और ये मैं आपको बता दूं, आपका कोड हमेशा ड्राई होना चाहिए। अब ये वो वाला ड्राई नहीं है, ठीक है, पीने वालों के लिए ये ड्राई वाला मतलब नहीं है। This is don't repeat your code. If you are repeating your code you are a criminal in the software engineer field. Yes yes, अगर आप कोई कोड रिपीट करते हो अपनी सॉफ्टवेयर इंजीनियर फील्ड में, अपने सॉफ्टवेयर में, तो आप क्रिमिनल हो। क्योंकि आप क्या हो, क्योंकि अगर आप बोलोगे यार मेरे को हज़ार लाइन का कोड की वो दो, पेमेंट करो, और आपने पाँच सौ लाइन लिखी है, पाँच सौ लाइन कॉपी कर दी है, ऐसा नहीं चलता, ठीक है। तो आपका कोड क्या होना चाहिए? ड्राई, रीयूज कर पाओ, ठीक है, रीड कर पाओ, इजी टू अंडरस्टैंड हो, ठीक है। इसके बाद और भी चीज़ें हैं। यस, आपका OOPs किस में हेल्प करता है? एक्सपेंड करने में। अब ये बताओ एक्सपेंड करना क्या होता है? अपग्रेड करना, फीचर्स को और ज़्यादा बढ़ाना, ठीक है। जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, गूगल, यूट्यूब, सब में एक ही साथ सारे फीचर्स तो आ नहीं गए थे, लाइक, सब्सक्राइब, ठीक है, और भी सारी चीज़ें होती थी, ठीक है, वो सब एक साथ नहीं आए, धीरे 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 करके आए। तो वो सारी चीज़ें, फीचर्स को और एक्सपेंड करना, अपग्रेड करना इजी हो जाता है जब आप OOPs कॉन्सेप्ट को लगाते हो, ठीक है। तो यही आप अपनी भाषा में लिख लो जो आपको इंटरव्यूअर को देनी है, ठीक है। अब व्हाट इज द OOPs? तो सिंपल सा फंडा है, तो OOPs stands for object oriented programming. अब object oriented programming क्या होती है? रियल लाइफ में जितनी भी चीजें हैं वो सब एक ऑब्जेक्ट्स हैं। आप, मैं, table, fan, chair, pen, everything is object. Now oriented programming, ठीक है, object oriented programming का मतलब क्या बन जाता है कि relatable programming, right, relatable code. Now what is the S? Yes, interview में ये जरूर पूछ लेते, फंसा देते कई बार कि एस स्टैंड्स फॉर, आप बच्चा कंफ्यूज, कोई सिस्टम पढ़ के आया है, कोई स्ट्रक्चर पढ़ के आया है, कुछ भी बोल दो, ठीक है। देखो कोई सिस्टम बोल रहा है वो भी गलत नहीं है, कोई स्ट्रक्चर बोल रहा है वो भी गलत नहीं है, आपके पास एक्सप्लेनेशन होना चाहिए। क्योंकि अगर उसने पूछ लिया, इंटरव्यू ने अगर आपसे पूछ लिया एस क्या है, आप बोल रहे हो सिस्टम, वो बोले स्ट्रक्चर नहीं हो सकता, बोलेगा स्ट्रक्चर तो सिस्टम नहीं हो सकता, ठीक है। ये गेम है, ब्लडी गेम्स। तो आपको बोलना है देखो यार कि सिस्टम का मतलब क्या होता है, कुछ सेट ऑफ रूल्स, कुछ चीज़ें रखी हुई हैं उसके अंदर कि वो सिस्टम बोल देते हैं। स्ट्रक्चर क्या है, यस एक प्लान को हम फॉलो कर रहे हैं, वही स्ट्रक्चर है। तो दोनों जगह हमारा काम फिट हो जाता है, ठीक है। ये ये दिमाग ख़राब करने वाली बात है और कुछ नहीं है, तो समझ जाओ, ठीक है। दोनों बोल देना या एक बोल देना, आपके पास एक्सप्लेनेशन होना चाहिए। स्ट्रक्चर बोल रहे हो, यस हम एक रियल लाइफ के स्ट्रक्चर्स को फॉलो करते हैं इसके अंदर, ठीक है। कुछ अभी मैं चीज़ें बताऊंगा, class, objects, encapsulation, abstraction, inheritance, ठीक है। जैसे हम प्रॉपर्टीज़ को इनहेरिट करते हैं लाइफ में अपने फादर मदर से, ठीक है, डीएनए लाइक, ठीक है, एग्जाम्पल प्रॉपर्टी, ओके। नाउ वैसे ही कुछ है। तो ये एक हमारा स्ट्रक्चर है, OOPs, OOPs का एक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर हम कोड करते हैं, और OOPs इंडिपेंडेंट है एवरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से, ठीक है। इसको सपोर्ट करती है C plus plus, Java, Python, ठीक है, और भी है, ओके। नाउ अभी इतना ही रखते हैं क्योंकि हम Java पढ़ रहे हैं। सी नहीं करती है। C is the functional programming language. Functional का मतलब ये है कि भाई अगर आपको कोई काम करना है, आपको एक सॉफ्टवेयर बनाना है, ठीक है, तो आप क्या वो line by line, line by line लिखा जा रहा है, दो लाख लाइन है तो दो लाख लाइन है, ठीक है। प्रोग्रामिंग का मतलब क्या है, ये सॉफ्टवेयर ना टूट जाएगा टुकड़ों में। यूँ मान लो सौ लाइनें यहाँ लिखी हैं, सौ लाइनें यहाँ लिखी हैं कहीं, सौ लाइनें यहाँ लिखी हैं, ठीक है, काम डिवाइड कर दिया। भाई ऐसा कर तू सम का मैं मतलब वो बना ले, कोड लिख ले, ठीक है, तू क्या कर ले, मल्टीप्लाई का बना ले, ठीक है, डिवीजन का बना ले, इसके बाद सबको मिला के हम क्या कर देंगे, एक कैलकुलेटर बना देंगे, ठीक है। तो ये ऐसे करके हम फीचर्स को एक्सपेंड कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक एक पर्टिकुलर इंजीनियर को प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। नाउ अब मूव करते हैं अपना स्टार्टिंग पे। लाइक आपने अभी तक oops का एक जीता जाता एग्जाम्पल देखकर आ रहे हो java के अंदर, बताओ क्या, ठीक है। आपने क्लास, जैसे मैंने एक वर्ड बोला OOP में, सबसे पहला वर्ड क्या था, ऑब्जेक्ट। क्या मुझे बताओ, आपने मेरी कलेक्शन फ्रेमवर्क की पढ़ी होगी वीडियो, ठीक है, या आपने मेरी सिंपल java की वीडियो देखी है, तब क्या हमने ऑब्जेक्ट बनाया है कभी, बताओ? यस, हमने ऑब्जेक्ट बनाया। आपने इसका जीता जाता एग्जाम्पल देखा है, कहाँ देखा है? मैंने दिखाया था आपको स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाकर, जब हम इनपुट लेते थे, scanner S C equal to new, और फिर क्या लिखते थे, स्कैनर, इसके अंदर हम क्या डालते थे, सिस्टम डॉट इन। ये एग्जाम्पल ये हमने किया है कोड में, ठीक है, तुमने पढ़ा है। यही एक जीता जाता एग्जाम्पल है किसका, object oriented programming लैंग्वेज का। यस, इसके लिए हमने क्या किया था, इसको अपने प्रोग्राम में यूज करने के लिए इंपोर्ट किया था, किया था कि नहीं, import Java dot util dot scanner या जो भी है हमने किया, या यूटिल डॉट स्टार लगा देते, सब कुछ इंपोर्ट हो जाता था। हमने तो इनपुट का कुछ बनाया नहीं, हमें नहीं पता कैसे इनपुट ले रहा है, क्या हो रहा है क्या नहीं, ठीक है। ऐसे मैंने स्टैक पढ़ाया, कलेक्शन फ्रेमवर्क की जितनी भी चीज़ें पढ़ाई, ठीक है, एरे लिस्ट पढ़ाई, क्या हो रहा है हमको नहीं मालूम। हमने ऑब्जेक्ट्स बनाए थे, ठीक है, उनको यूज़ किया अपने हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से। हमने तो नहीं बनाया, इंजीनियरों ने बना के रखा हुआ है। किन इंजीनियरों ने? java के इंजीनियरों ने, ठीक है। तो ये चीज़ समझो, इसकी क्या हो गई, यही एक मैंने मेन एडवांटेज है। अगर आपसे कोई पूछता है what is the advantage of the OOPS, जो चीज़ अभी मतलब दस साल पहले बन चुकी है, हम आज भी यूज़ कर सकते हैं, कर रहे हैं, राइट। फीचर्स को ऐसे एक्सपेंड हो रहे हैं, अपग्रेड हो रहे हैं। तो आपसे कोई भी एग्जाम्पल पूछे, ठीक है, तो आप बोल सकते हो बेझिझक Java dot util dot scanner का, ठीक है, ओके। इसके बाद एक क्लास कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। क्लास कॉन्सेप्ट क्या आपने पढ़ा है इससे पहले? हाँ पढ़ा है। जो भी चीज़ मैंने बनाई है, ठीक है, वो कहाँ पर बनाई थी? एक क्लास के अंदर बनाई, फिर पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन था, ठीक है, तो वो हमेशा रहेगा। ओके, नाउ यही ब्यूटी है अपनी java की, क्योंकि स्टार्टिंग से बच्चा यहाँ पर oops में ही काम कर रहा होता है, बस अब जाके फीचर पढ़ ले रहे हैं, ठीक है, बट स्टार्टिंग से वो क्लास बना रहा होता है, उसको पता होती है क्लास कैसे बनाते हैं, उसको पता है मेथड कैसे बनाते हैं, उसको पता है स्कैनर ऑब्जेक्ट उसने यूज़ किया, उसको पता है ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं।
This is the beauty of the Java if you are learning. Okay, ये सी प्लस प्लस को अपॉर्चुनिटी वाली नहीं है, उनके लिए हर चीज़ नई होती है। ओके, हर चीज़ कुछ ना कुछ किसी ना किसी तरीके से लिंक है। वो कैसे लिंक है मैं आपको बता दूं। तो सबसे जो बेसिक ग्राउंड लेवल पे आप बात करते हैं, तो ग्राउंड लेवल पे मैंने क्या बनाया, Java dot util dot scanner से इंपोर्ट करके एक स्कैनर ऑब्जेक्ट बनाया, राइट। यस, हमने क्या बनाया भाई, स्कैनर ऑब्जेक्ट बनाना था, हमारे को ऑब्जेक्ट चाहिए, ठीक है। हम, हमने किस पे काम किया, ऑब्जेक्ट पे। oops वही बोलता है object oriented programming, तो काम हो रहा है oops के ऑब्जेक्ट पर, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट कहाँ से आया, Class से। और ये Class कहाँ से आई, ये कहीं होता है इंटरफेस ना। अभी एक और चीज़ मैं बताऊंगा, कोई Class को ब्लूप्रिंट बोल देता है, कोई इंटरफेस को भी। तो interface is the actual blueprint, class is implementing the blueprint. Okay, अभी बात करेंगे उसमें भी डिटेल में। अब ये सब चीज़ें हमने सबके लिए बेसिक क्या किया, एक इंपोर्ट किया पैकेज। यस, ये सारी की सारी चीज़ें कहीं पड़ी होती हैं पैकेज के अंदर, ठीक है। अगर मुझको कुछ यूज़ करना है, किसी का ऑब्जेक्ट बनाना है, तो उसको पहले पैकेज को इंपोर्ट करना पड़ेगा, राइट। तो इस हिसाब से लिंक होती है। ये हमारा एक्चुअल में वेल स्ट्रक्चर्ड प्लान होता है, ठीक है। अगर कोई सॉफ्टवेयर बनता है वो नीचे से बनता है, मैं पढ़ाऊंगा तुमको ऊपर से नीचे, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले एक पैकेज बनेगा, फिर ब्लूप्रिंट बनेगा, फिर ब्लूप्रिंट को इंप्लीमेंट कोई Class कर रही हो, Class से हम कोई ऑब्जेक्ट बना रहे होंगे। एक्चुअल में हम काम किस पे कर रहे होंगे, ऑब्जेक्ट्स पे। तो हम पढ़ेंगे उल्टा, काम होगा ऐसे, ठीक है। अब इन सब चीज़ों को हम इंप्लीमेंट करते हैं तो oops के कुछ चार पिलर बोले जाते हैं, ठीक है, जिनकी वजह से ये होता है अच्छा काम। दैट इज इनकैप्सुलेशन, ठीक है, और एक होता है एब्स्ट्रैक्शन, और एक और है इनहेरिटेंस, और एक कौन सा है पॉलीमॉर्फिज्म, ठीक है। अगर कोई आपसे इंटरव्यूअर पूछता है कि आप मेरे को ये बताओ what are the basic pillars, what are the main features of the OOPS, आप हमेशा ये चार चीज़ें बोलना हो। और ये सारी की सारी चीज़ें प्रोसेस हैं, ये पिलर्स हैं बट ये प्रोसेस है। इनकैप्सुलेशन, एब्स्ट्रैक्शन, इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म। आपको समझ में आना होना चाहिए कि नामों से कुछ ऐसा लग रहा है, these are the process. Yes, ये कुछ प्रोसेस है। तो इन सभी पिलर्स को हम एक एक करके डिटेल में अभी करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे, पढ़ेंगे सब कुछ, क्योंकि ये पूछे जाते हैं, ठीक है। हर बंदा, हर इंटरव्यूअर इनमें से पूछता है, डेफिनेशन भी पूछता है, कोड भी लिखवाता है, एग्जाम्पल भी पूछता है, यूज भी पूछता है, सब कुछ पूछता है। ये मेन है, ठीक है। और यही पढ़ लिया बस पढ़ लिया, ठीक है, ये इंप्लीमेंट कर लिया तो बस खत्म, ठीक है। नाउ अब सबसे पहले इसमें क्या आता है, ऑब्जेक्ट Class, फिर इंटरफेस, फिर पैकेज। तो सबसे पहले हम कहाँ से पढ़ेंगे, ऑब्जेक्ट से, ठीक है, क्योंकि हम उसको जानते हैं, हमने अपनी लाइफ में देखा है करके, राइट। ओके, अब what is called object? Interviewer में आपसे पूछ रहा हूँ, आप ऑब्जेक्ट से क्या समझते हो मुझे बताओ। What is called object, what is called class?
अब बोलोगे ठीक है, मैं यहाँ लिख दूँ रियल लाइफ एंटिटी, ठीक है, और ये लिख दी वर्चुअल, ठीक है, वर्चुअल एंटिटी। बताओ समझ में आया? मैं बोलूं कभी आपने कोई कार देखी है? बोलोगे हाँ देखी है। कभी ह्यूमन देखा है? हाँ देखा है, आप दिखते हो रहे हो अच्छे खासे, ठीक है, ओके। आपने कोई एनिमल देखा है? हाँ देखा है, वो भी आप ही हो। <laughs> नो। और कुछ, और कुछ, चलो बाइक देखी है? हाँ, हायाबुसा की देखी है, बीएमडब्ल्यू की देखी है, कार भी देखी है, ऑडी की देखी है, फॉर्च्यूनर देखी है, स्कॉर्पियो देखी है। मैंने बोला नहीं तुमने क्लास व्लास नहीं देखी है। बोला क्या बात कर रहे हो सर, झूठ बोलते हो? है नहीं, मैं सच बोल रहा हूँ, तुमने कोई भी क्लास नहीं देखी। Class is called category, class is called category. Okay, category एक लॉजिकल, एक लॉजिकल चीज़ है, लॉजिकल एंटिटी है। वर्चुअल भी क्या बोलती है, लॉजिकल, ठीक है, जो तुम्हारे लॉजिक्स में है, बस तुम्हें पता है कि ये ह्यूमन है, ये कार है, ये बाइक है, ये एनिमल है, ठीक है, ये कार, ये टेबल है, ये स्कूटर है, बस पेन है। एक्चुअल में आपने कभी क्लास देखी ही नहीं, आपने हमेशा ऑब्जेक्ट्स देखे हैं। दी एक्चुअल प्रेजेंस ऑब्जेक्ट्स की होती है। ये रियल लाइफ एंटिटी है, ये फिजिकल एंटिटी भी बोला जाता है इसको, फिजिकल, ठीक है, क्योंकि इसकी फिजिकल प्रेजेंस है, आप इसको देख सकते हो, छू सकते हो, ठीक है, क्लास को नहीं। यस, आपने कोई एनिमल नहीं देखा, आपने कैट, डॉग, उनकी ब्रीड्स, ठीक है, वो सब देखे हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं। कैटेगरी पूरी डॉग, कैटेगरी पूरी कैट, कैटेगरी उससे भी बड़ी पूरी एनिमल, फिर एनिमल, एनिमल से कैट डॉग जा रहा है, वो कहीं इनहेरिट हो रहा है, एक दूसरे से लिंक है, अभी पढ़ेंगे वो भी ना। तुम्हारे को ये पॉइंट क्लियर होना चाहिए, ऑब्जेक्ट और क्लास में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि इंटरव्यूअर पूछता है, पूछता है, प्लेसमेंट में पूछा जाता है, एग्जाम्स में आता है, what is the difference between object and class. ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक है। हम ऑब्जेक्ट बना रहे होते हैं क्लास की मदद से। एक क्लास ऑलरेडी बनी हुई है, एक कैटेगरी बनी है, उसमें चीज़ें डिफाइन है, उसमें डेटा मेंबर्स हैं, ठीक है, मेंबर फंक्शंस हैं, मतलब स्टेट है किसी ऑब्जेक्ट की स्टेट और उसका बिहेवियर, लाइक उस पर चार लेग हैं, दो आंखें हैं, पूंछ है कि नहीं, इंसान है तो पूंछ नहीं होगी, दो ही पैर होंगे, दो हाथ होंगे, पंख हैं कि नहीं, लाइक बर्ड की कैटेगरी में चला गया। अब क्लास कैसे बनाते हैं? क्लास बनाते हैं हम एक क्लास कीवर्ड से, आपने देखा है, ठीक है। हम क्लास एक सिंपल कीवर्ड लिखते हैं जिसका सी स्मॉल होता है, और हमेशा क्लास का नाम किससे लिखते हैं? कोई भी क्लास लिखेंगे उसका पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल होना चाहिए, लाइक माई क्लास, Class से क्लास नहीं बना सकते क्योंकि कीवर्ड्स वो चीज़ें होती हैं जिनके रिजर्व मीनिंग है, अब हम उनको यूज़ नहीं कर सकते। ये मैं बता चुका हूँ पहले बेसिक वाली वीडियो में। ओके, नाउ माई क्लास, इसके बाद बॉडी ओपन होती है, बॉडी क्लोज होती है, बॉडी ओपन और बॉडी क्लोज। इसके अंदर आपने पब्लिक स्टैटिक वाइड मेन बनाया है, बनाया है। अभी इससे आगे बात करते हैं, पब्लिक स्टैटिक वाइड मेन ना बनाओ। अब मैं बोल रहा हूँ आप बना रहे हो कोई क्लास बना रहे हो, इसमें डेटा मेंबर्स होते हैं, डेटा मेंबर्स, और क्या बोला जाता है, मेंबर फंक्शन। मेंबर फंक्शन क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन का मतलब है ये भाई इस क्लास के मेंबर हैं, ये इस क्लास के मेंबर हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम क्या समझ सकते हैं, कोई क्लास है, एक रियल लाइफ एग्जाम्पल से देख लेते हैं। लाइक मैंने कोई क्लास बनाई, क्लास है मेरी कार, ठीक है। अभी कार के पास क्या क्या चीज़ हो सकती है, कार के पास कोई उसका नंबर होगा, ठीक है, यूनिक नंबर। नाउ कार के पास एक और चीज़ होगी, क्या होगी बताओ मेरे को, कलर, ठीक है। कार का क्या होगा, मॉडल नंबर होगा, ठीक है, मॉडल नंबर। ये चार, ये क्या हो गए, ये होते हैं डेटा मेंबर्स। क्या होते हैं, data members. Okay, what is called member functions, these are the behaviours. Okay, ये हमारे स्टेट, एक स्टेट को बता रहे हैं, उसके बारे में बता रहे हैं। बिहेवियर जो होती है वो प्रॉपर्टीज होती हैं एक तरीके की, मतलब जैसे ईटिंग, वॉकिंग, रनिंग, जो ह्यूमन की बिहेवियर्स में आ गया, ठीक है। तो कार में उसकी जैसे स्पीड कैलकुलेट करना, ठीक है, तो स्पीड उसका एक बिहेवियर हो गया, ओके, ठीक है। माइलेज, ये बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी, ठीक है, साउंड, ओके, तो ये उसकी प्रॉपर्टीज़ है, उसकी यूनिक प्रॉपर्टीज़ है। अभी ये मान लो ये इसके अंदर आ गया, ठीक है, वाइड मान के चल लो अभी, ठीक है, वाइड साउंड दे रही है, माइलेज दे रही है, हॉर्न बजा रही है, जो भी है वट एवर। ये ऐसे करके ये हमारे क्या हो गए दोनों member functions, data members and member functions. Okay, अब क्या हमने इसको एक क्लास के अंदर बनाया है? हमने इन सब चीज़ों को किसके अंदर बनाया? एक क्लास के अंदर। अब क्या ये हमने सारी चीज़ें क्लास के अंदर बनाई है? यस, इसी प्रोसेस को कहते हैं हम encapsulation. This is the first pillar of the OOPS. What is called encapsulation. Encapsulation is wrapping of a data in a single unit. Wrapping of a data in a single unit. हमने क्या किया, हमने कुछ वेरिएबल्स बनाए, कुछ मेथड्स बनाए, और ये दोनों एक क्लास के अंदर बनाए। इनकैप्सुलेशन मतलब इसके नाम से समझो कुछ कैप्सूल जैसा काम हो रहा है। यहाँ मैंने शेप भी वैसी कैप्सूल वाली रखी है, ठीक है। उसके अंदर कुछ हमने दवाइयाँ डाल दी है, एक वेरिएबल नाम की दवाई है, एक मतलब हरी दवाई है, एक लाल दवाई है, ठीक है, और ये एक नीली परत के अंदर रखा हुआ है माल, ठीक है, दवाइयाँ भरी हुई हैं, ओके, कैप्सूल के अंदर, कैप्सूल है ब्लू कलर का। इस पूरे प्रोसेस को क्या कह देगा, इनकैप्सुलेशन। मैंने हमेशा बोला ये जितनी भी जो चारों पिलर हैं वो एक प्रोसेस को कॉल करते हैं। इस प्रोसेस में क्या है, encapsulation, that is wrapping of a data in a single unit. इसकी वजह से ये सिक्योर भी हो जाएगा। इसकी वजह से सिक्योर कैसे हो जाएगा? अरे देखो यार, कभी भी आपको कैप्सूल के अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स हैं पता है, आपको जानना है? कभी कोशिश की कि कौन से आपको आ, मतलब पेट में दर्द है, सर में दर्द है, हाथों में दर्द है, बुखार है कि नहीं है, उसका इंग्रेडिएंट कितना है कितना नहीं है, कितने नंबर ऑफ मोल्स का प्रेजेंट है, नहीं किया। हमको पता चला अच्छा ये सर दर्द का कैप्सूल है, ये इसका, ये बुखार का, ये ठीक है, इसके अंदर तो नहीं गए, तो वो सिक्योर हो गया, ठीक है, सिक्योर ऐसे भी हो गया। अब किसी कंपनी ने कुछ बनाया तो इन इंग्रेडिएंट्स को अंदर रखा हुआ है छुपा के, ठीक है। अब इस छुपाने से क्या हो गया कि जिसको जिसका जितना यूज करना है वो करेगा। अब जिसको खाने से मतलब है वो उसको खाने के लिए यूज करेगा, जिसको उसके बारे में जानना है तो उसको खोल के उसके जाके रिसर्च लैब में जाके रिसर्च करेगा, ठीक है ना। नाउ अब यही चीज है, इसी प्रोसेस को क्या बोल दिया, wrapping of a data in a single unit. It is also use for the security purpose. Okay, अभी रियल लाइफ छोड़ो, कोड में इंटरव्यूअर पूछेगा भाई एग्जाम्पल दे लिख कर इनकैप्सुलेशन का, बोलो एक क्लास बना के लिख दोगे, ठीक है, डेटा मेंबर्स बना देते हैं, मेंबर फंक्शन बना देते हैं, हो गया लो। नहीं, ऐसे काम नहीं चलेगा, इंटरव्यूअर यहाँ से खुश नहीं होगा, ठीक है, इंटरव्यूअर इतने से संतुष्ट नहीं होगा, उसको खुश करना है तभी जॉब मिलेगी। अब उसको कैसे खुश करोगे, ठीक है, तो वो देखते हैं। क्लास टेस्ट बना रखी है, इसके अंदर पब्लिक स्टैटिक वाइड मेन है, ठीक है। अब मान के चल लो कि मैं कोई एग्जांपल ले रहा हूँ, लाइक क्लास एम्प्लॉय बनाई है मैंने, ठीक है, एम्प्लॉय, ओके। अभी क्या है, हर एक एम्प्लॉय की कोई एम्प्लॉय आईडी होगी, यस, ठीक है, एक असाइन कर देते हैं बाय डिफॉल्ट टू, ठीक है, एम्प्लॉय आईडी होगी, और क्या होगा, उसकी कोई सैलरी होगी, सैलरी कैलकुलेट हो रही होगी, इंसेंटिव होगा, मतलब चलो ठीक है, एक इंट सैलरी ले ली मैंने, ठीक है, बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी बहुत कॉमन ही होती है सभी की, बेसिक सैलरी, ओके, मान के चलो भाई इस भाई साहब की टू थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड कर दी, ठीक है, बीस हज़ार रुपये इसकी बेसिक सैलरी है। नाउ अब एक और होगा मेथड हमारा जो इंसेंटिव कैलकुलेट कर रहा होगा या सैलरी कैलकुलेट कर रहा होगा, तो काउंट सेल, सेल मतलब this is not count salaries, okay, count salaries बना दिया। नाउ इसमें हमारे इंसेंटिव ऐड हो रहे होंगे, ठीक है, या मान के चलो मैंने कोई इंट इंसेंटिव लगा दिया, ठीक है, इंसेंटिव।
दो सौ रुपये का भाई साहब को इंसेंटिव मिला है, ठीक है। तो हमारी सैलरी काउंट होके निकल के आ रही है, जो भी मन के चल लो इसको प्रिंट करवा रहे हैं, basic salary plus basic salary plus क्या हो रही है हमारी, हमारा हो रहा है इंसेंटिव। ओके, ठीक है, ये चीज़ हो गई। ओके, अभी मैं पब्लिक स्टैटिक वाइड मेन में आऊँगा, मुझको कोई भी एम्प्लॉय की चीज़ चाहिए तो मुझको ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। अभी मैं क्लास टेस्ट से बाहर की दुनिया देखा है, बाहर क्लास एम्प्लॉय बनाई है अब की बार, ठीक है। पब्लिक स्टैटिक वाइड में हम ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं आपको पता है, मुझे क्या बताने की ज़रूरत है, बोला नहीं एक बार बता दो। तो उसमें क्या है, ऑब्जेक्ट बनाने के लिए आपको क्लास का नाम प्लस ऑब्जेक्ट का नाम, जिस क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, equal to new operator, new मतलब कीवर्ड है, ठीक है। इसको ये क्या करता है, मेमोरी अलोकेट करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो एक और डिफरेंस आ जाता है आपका, वो क्या है, वो ये है, एक्चुअल में ऑब्जेक्ट आपका मेमोरी होल्ड करता है। मेमोरी होल्ड कौन करता है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। क्लास कोई मेमोरी होल्ड नहीं करता, कोई भी मेमोरी ऑक्यूपाई नहीं करता। Class is just a logical entity. बोला नहीं, हमने ये क्लास लिखा है, इतना कोड लिखा है, इसमें इंट वेरिएबल वेरिएबल बनाया, ठीक है, मेथड बनाया, ये मेमोरी नहीं लेगा क्या? यस, ये मेमोरी लेगा, ये कोड वाली मेमोरी लेगा, ठीक है, कुछ केबीज में लेगा, एमबीज में लेगा अगर जितना बड़ा होगा। बट एक्चुअल में मैं मेमोरी होल्ड करने की बात कर रहा हूँ, जिसके पास चीज़ें होंगी, जिसके भाई मान के चलो कोई आपने ह्यूमन क्लास बना दी, उसकी दो पैर हैं, दो आंखें हैं, दो हाथ हैं, ठीक है, उसके पास बहुत सारा पैसा है, वो पैसा कहीं उसने स्टोर किया है, ठीक है, तो वो एक्चुअल में मेमोरी होल्ड कर रहा है। इट्स लाइक एरे, ठीक है ना। अब मेमोरी होल्ड कौन करेगा? ऑब्जेक्ट हमेशा, क्लास कुछ होल्ड नहीं करता, ठीक है, वो जस्ट लॉजिक है। ओके, न्यू जो क्या करेगा कीवर्ड, ये मेमोरी अलोकेट कर देगा उस ऑब्जेक्ट को, ठीक है। जैसे हम एरे प्रिंट करवाते थे तो एरे का रेफरेंस प्रिंट होता था कुछ, ठीक है। जब वैल्यू प्रिंट करनी होती थी तो हमारे हम क्या करते थे, एरे एक्चुअल में एड्रेस डालते थे। सेम ऑब्जेक्ट जब प्रिंट करोगे कुछ नहीं आएगा, जब ऑब्जेक्ट डॉट उसकी कोई प्रॉपर्टी आपको लेनी है तब देखेंगे, ठीक है। तो न्यू के बाद मैंने क्या बताया था, क्या लिखते हैं, कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर कैसे होता है, सेम क्लास का नाम लिख दो अगर ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि अभी मैं आपको बताऊंगा कंस्ट्रक्टर क्या होता है, ठीक है। तो क्लास का नाम, दो ब्रैकेट लगाओ, सेमीकॉलन, बात बन गई, आपका ऑब्जेक्ट हो गया रेडी, ठीक है। तो हम ऑब्जेक्ट बना देते हैं, इस बार किसका बना रहे हैं, एम्प्लॉय का। ओके, एम्प्लॉय का हमने बनाया, भाई हमारा एम्प्लॉय है इंजीनियर। ओके, यस, इंजीनियर हो सकता है, मैनेजर हो सकता है किसी भी कंपनी में, बट वो एम्प्लॉय कहलाया जाएगा। इंजीनियर बाबू है हमारे। और हमने क्या बनाया है, न्यू एम्प्लॉय का एक कंस्ट्रक्टर। ओके, अभी हमारा ऑब्जेक्ट बन गया। अभी मैं बोलूं कि भाई मेरे इंजीनियर बाबू की सैलरी क्या है, बेसिक सैलरी, तो मैं क्या लिखूंगा, ऑब्जेक्ट का नाम लिख दूंगा इंजीनियर डॉट, जो भी मेरे को उसकी प्रॉपर्टी चाहिए, जो भी मेरे को उसकी स्टेट चाहिए वो यहाँ से आएगी, ठीक है। तो इंजीनियर डॉट गेट एम्प्लॉय आ रहा है, बट अभी हमने गेटर सेटर बनाए नहीं है, वो अभी देखेंगे, ठीक है। तो इंजीनियर डॉट एम्प्लॉय आईडी में डालूँ, एम्प्लॉय आईडी हमारी थी ना, ओके एम्प्लॉय आईडी, हमारा आंसर क्या है, टू। नाउ हमने यहाँ पर कहीं टू लिखा, employee ID public static void main test में लिखा है, पर नहीं ऊपर वाली में लिख दिया ना, ठीक है, वहीं से तो आ रहा है। आपने इतना तो समझा दिया कि क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओ, ऑब्जेक्ट डॉट करके उसकी प्रॉपर्टीज़ को हम चेक कर सकते हैं। ये मेथड्स हमने पहले भी चेक किए हैं, कलेक्शन फ्रेमवर्क में देखे थे, ठीक है। But thing is very different. Okay, मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, दैट इज़ कि मैं आपको बोलूँ मैं ऑब्जेक्ट नहीं बना रहा, अभी मैं क्लास से भी कर सकता हूँ, हैं सच में। चलो देखें, अभी मैंने क्या किया, यहाँ पर डालूंगा मैं वही क्लास एम्प्लॉय, एम्प्लॉय डॉट, अभी मैं एम्प्लॉय आईडी लेता हूँ, देखो एम्प्लॉय आईडी, नाउ यस, अभी बोलोगे ये तो रेड आ गया ना, एरर आ गया, एरर नहीं आया है, अभी सही कर देंगे, स्टैटिक कर दो बस यहाँ जाकर, ठीक है, लो एरर गया, ठीक है। अभी रन करेंगे दोबारा से हमारी टू आ जाएगी, ओके टू, ठीक है। सेम मतलब ऐसे ही हम सारी चीज़ें कर सकते हैं, सब कुछ एक्सेस कर लेंगे। अभी ये मैंने स्टैटिक क्या लगाया, स्टैटिक एक कीवर्ड होता है, ठीक है, ऑफकोर्स स्टैटिक कीवर्ड ही है, वहां पे दिख रहा है हमारे को, ठीक है। लेकिन इसका एक जो स्पेशल काम है वो मैं आपको बताता हूँ। ये मेमोरी मैनेजमेंट में हेल्प करता है। यहाँ क्या मेमोरी मैनेजमेंट हेल्प कर रहा है तो वो तो तुम थोड़ा धीरे धीरे समझोगे। ये बता देता हूँ कि स्टैटिक लगाने से आपने जो वेरिएबल कहीं डिक्लेयर किया है वो आप कहीं भी एक्सेस कर सकते हो उस पूरे प्रोग्राम में, उस पूरी फाइल में। बोला हाँ ये तो देखा हमने, देखा कि नहीं देखा। अभी मैंने स्टैटिक हटा दूंगा तो मेरा एरर आ जाएगा, ठीक है। अगर स्टैटिक लगा है तो मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ, तो यस हमारे को एक्सेस तो दे रहा है, ग्लोबली कहीं भी हम एक्सेस कर पाएंगे उस चीज़ को जो हमने स्टैटिक डिक्लेयर कर दी है, ठीक है। अब मेमोरी मैनेजमेंट में हेल्प कैसे कर, क्योंकि एक पूरे प्रोग्राम के लिए कहीं एक मेमोरी में रखेगा और उधर एक वेरिएबल सेम नाम का बना दिया, उसको कहीं भी एक्सेस कर पा रहे हो, वो ग्लोबली मेमोरी अलोकेट कर रखी है, ठीक है। तो वैसा काम करता है हमारा।
नो स्टैटिक हमारे मेथड्स भी होंगे। अब मैं ये मेथड के आगे स्टैटिक लगा दूंगा तो ये स्टैटिक मेथड बोल दिया जाएगा, ठीक है। तो स्टैटिक मेंबर फंक्शंस भी हो गए, स्टैटिक डेटा मेंबर्स भी हो गए, ओके। और भी चीज़ें आगे इसको, ये आपके लिए एक असाइनमेंट रह गया, पहला असाइनमेंट स्टैटिक को पूरा इंप्लीमेंट करके देखना, ठीक है। सब मेंबर्स बनाना, मेंबर फंक्शन बनाना। और मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, आप बिना पब्लिक स्टैटिक वाइड मेन के एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है। मैंने एक वीडियो डाली है, can we run Java program without main method, ठीक है। पहले खुद ट्राई करना, अगर नहीं होता है तो now so this is your first assignment, okay. अभी हम वापस आ जाते हैं, अभी मैं इसको एक्सेस कर पा रहा हूँ, ये गलत चीज़ है। बोलो ये गलत क्यों है, हमको तो एक्सेस करना है। यस, गलत ये है कि अगर मान के चलो भाई ये बैंक क्लास बैंक होती, ठीक है, और यहाँ पे अगर कोई बंदा आके सीधा बैंक अकाउंट की चीज़ें छेड़खानी कर सकता है, ऑब्जेक्ट से छेड़खानी नहीं कर सकते थे हम, वो एक्सेस नहीं था यहाँ पर, ठीक है, चेंज नहीं कर पाओगे। और कंस्ट्रक्टर भी होता है, अभी वो बाद में पढ़ाऊंगा मैं। अभी मेरे को ये जानना है कि मैं यहाँ छेड़खानी कर सकता हूँ, एम्प्लॉय आईडी चेंज कर दूंगा। अब जब मैं यहाँ स्टैटिक ऊपर कर दी, यहाँ एम्प्लॉय आईडी कर दूंगा चेंज, तो वो पूरे के लिए चेंज हो गई, क्योंकि मैंने बोला स्टैटिक पूरे में ग्लोबल कर देगा, ठीक है। कोई भी मेरी एम्प्लॉय आईडी को, कोई भी बेसिक सैलरी को, कोई भी इंसेंटिव को ऑब्जेक्ट भी बना दो, चलो ऑब्जेक्ट बना दो, ठीक है, तब भी तो मैं कर पा रहा हूँ एक्सेस, ठीक है। मान के चलो ये मैंने बनाया इंजीनियर, ठीक है। अब एम्प्लॉय आईडी, अभी मैं ये चाहता हूँ कोई बाहर का बंदा आ गया, इसके पास एक एम्प्लॉय की डेट ऑफ बर्थ होगा, फादर नेम होगा, एड्रेस होगा, सब कुछ होगा, ठीक है। अभी मेरे को किसी को अपना डाटा शेयर करना है, ठीक है, कि हमारे यहाँ पर कितने सारे इंजीनियर्स काम करते हैं, वो उनका फ़ोन नंबर और उनके नाम चाहिए, बस नाम फ़ोन नंबर। अब मैं उसको ना एम्प्लॉय आईडी देना चाहता हूँ क्योंकि वो हमारे इंटरनल सर्विसेज के लिए है, ना मैं उसका डेट ऑफ बर्थ देना चाहता, ना मैं उसका कोई भी जन्म कुंडली नहीं देना चाहता। सिर्फ दो चीज़ें चाहता हूँ, नाम और फ़ोन नंबर, ठीक है। कितने लिस्ट ऑफ हमारे एम्प्लॉयज़ हैं और उनके क्या क्या नंबर्स हैं एक्टिव। अब इससे क्या है, मैं एम्प्लॉय आईडी, बेसिक सैलरी अगर मैं यहाँ पर डाल दूँ, इंट फ़ोन नंबर भी रख दूँ, ठीक है, इंट फ़ोन नंबर, ओके, अभी तो ज़ीरो डाल देते हैं, तो फ़ोन नंबर भी एक्सेस कर पाऊँगा, ओके। ये मैं नहीं चाहता। नाउ यही आपका एग्जाम्पल बनेगा किसके लिए, अभी तक आपका जो इनकैप्सुलेशन है वो आधा है, ठीक है। Wrapping of data in a single unit is just half of the encapsulation. The second purpose of the encapsulation is to fulfil the security. तो वो आपसे पूछेगा इंटरव्यूअर कि please give your example with the code of encapsulation. हाँ, तो आपका getter and setter, getter and setter ये क्या होते हैं? देखो, जैसे ही मैं इनको प्राइवेट कर दूंगा, अब ये प्राइवेट, प्राइवेट से तो समझ जाओ यार, मतलब ठीक है, बताने की जरूरत है क्या? हाँ, बताने की जरूरत है। प्राइवेट चीज़ें यानी कि अब भाई वो मेरी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, पब्लिक प्रॉपर्टी थोड़े ना रही है जो कोई भी घुस के आ जाएगा। अब तो मेरे को एक्सेस है, मेरा यार दोस्त भाई बंधु होगा उसके लिए घर खुलेगा, गेट खुलेगा, ठीक है, बाकी सबके लिए सब बंद। ओके, नाउ.
यस, तो these are the access modifiers, ठीक है। एक्सेस देना है कि नहीं देना वो कैसे, किस पे डिपेंड करता है, इन्हीं पे तो डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये क्या एक्सेस मॉडिफायर हो गया। अभी एक्सेस बंद, देखो रेड हो गया। अब एम्प्लॉय आईडी पे नहीं छिड़ सकता। अगर मेरे को कोई फ़ोन नंबर चाहिए भाई तो देखो मैं फ़ोन नंबर ले पाऊंगा नहीं। सेव करते हैं, एक बार रन करके देख लेते हैं, आपकी संतुष्टि हमारी भी संतुष्टि, ठीक है। तो फ़ोन नंबर में कुछ दे दिया एरर, क्या बोल दिया, private access in employee. Yes, यही तो मुझको चाहिए था, हम एक्सेस नहीं कर पा रहे। तो ये होते हैं हमारे एक्सेस मॉडिफायर्स। ओके, तो अभी हम कुछ देख लेते हैं कितने टाइप्स के होते हैं। तो हमारे चार टाइप के एक्सेस मॉडिफायर्स होते हैं, public, protected, default and private. अभी हमने प्राइवेट देखा, हमने डिफॉल्ट भी देख लिया, बोला नहीं हमने डिफॉल्ट नहीं देखा। देखा जब भी हम अगर कुछ मॉडिफायर नहीं लगा रहे अपने वेरिएबल के आगे, मेंबर फंक्शन के आगे, मेथड के आगे, ठीक है, तो उसके आगे बाय डिफॉल्ट मान लिया जाता है। बाय डिफॉल्ट का भी कुछ एक्सेस है, हर चीज़ नहीं है, हर जगह ये एक्सेस नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये बाय डिफॉल्ट एक्सेस अब देख लेते हैं कहाँ कहाँ होता है। जैसे सेम क्लास के अंदर अगर मैंने कोई वेरिएबल बनाया है, कोई मेंबर फंक्शन बनाया है, कुछ भी बनाया और मेरे को पूरे में कहीं यूज़ करना है, तो पब्लिक हो चाहे प्रोटेक्टेड हो चाहे चाहे डिफॉल्ट हो चाहे हमारा प्राइवेट हो, सब में एक्सेस कर सकते हैं। बट अगर मेरे को किसी पैकेज में, अभी हमने पैकेज नहीं बनाया, बट मैंने बताया था object, class, interface, then package. अभी मैं पैकेज बना के दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो पैकेज में पब्लिक और प्रोटेक्टेड यूज कर पाएंगे, सब क्लास में भी और ये ग्लोबल में भी। यहाँ प्रोटेक्टेड नहीं जाएगा, यहाँ पर डिफॉल्ट नहीं होगा और यहाँ पर प्राइवेट। कहाँ अभी सब क्लास और ग्लोबल पढ़ोगे आप, सब क्लास जो चाइल्ड क्लास बनाएंगे अभी इनहेरिटेंस इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। तो अभी मेरा ये समझाना था, जैसे मैंने प्राइवेट कर दिया, यहाँ सिर्फ यस है, क्लास के अंदर यूज कर सकते, क्लास के बाहर यूज नहीं कर सकते, जो हम देख चुके हैं। ये सब नो है, सब नो है कि नहीं? यस। ना प्रोटेक्टेड थोड़ा सा मतलब हो जाएगा प्रोटेक्ट, बट पूरा नहीं होगा। प्राइवेट मतलब पूरा प्रोटेक्ट, क्लास के अंदर ही यूज करना है, क्लास के बाहर एक्सेस दूंगा नहीं दूंगा वो मेरे पे डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, ठीक है। अब हम चलते हैं वापस कोड पे। तो जैसा मैंने बोला प्राइवेट, अभी मेरे को मान के चलो मेरे को फ़ोन नंबर और नाम देना है, ठीक है। फ़ोन नंबर और नाम अपने बच्चे का या अपने एम्प्लॉय का देना है, ठीक है। अभी मैं अपना नाम भी बना ले रहा हूँ, ठीक है, प्राइवेट नेम, ओके, ये हमारा स्ट्रिंग का होता है ना, स्ट्रिंग नेम, ठीक है। अभी मुझे चाहता हूँ मैं, मुझे अपना नाम मतलब अपने एम्प्लॉय का नाम और मेरे को क्या देना है, फ़ोन नंबर देना है, ठीक है। और अभी तक तो ये हमने होल्ड करना भी नहीं सीखा है, ठीक है। तो अभी कंस्ट्रक्टर भी बनाएंगे, लेकिन पहले एक्सेस दे लेते हैं फिर बनाते हैं उसको। नाउ अभी एक्सेस देना है तो क्या करना पड़ेगा, और पैकेज भी बोला था मैंने, तो देखो पैकेज जैसे मैंने ये बना रखा है, ठीक है, my package my class, okay.
अभी क्या है, आपको जब भी पैकेज बनाना हो, पैकेज यार कुछ नहीं है, ठीक है, आप यहाँ पर जाओ, ये तो मेरी फाइल हो गई, सॉरी, यहाँ oops में गए, ठीक है, और हम बना रहे हैं फोल्डर। फोल्डर में जैसे मैं माय पैकेज टू, ओके, अभी मेरा एक्चुअल जो फोल्डर है वो पैकेज बन जाएगा। कैसे बन जाएगा? अब जो भी मैं इसके अंदर कोई फाइल बनाता हूँ, मान के चलो मैंने कोई फाइल बनाई है क्लास डॉट java, ठीक है, अभी मैंने माई क्लास बना दी पैकेज टू में। अच्छा, क्या आज तक आप सेम नाम की क्लास बना पाते थे, सेम नाम का दोबारा से प्रोग्राम लिख पाते थे एक ही फोल्डर के अंदर? नहीं, ये पॉसिबल नहीं, ठीक है, आप चाहे ट्राई कर लेना, वो एरर देगा। तो हमेशा कभी भी अगर आप सेम फोल्डर के अंदर सेम नाम की क्लास बनाना चाहोगे, कभी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो बोलेगा यार पहले से बनी हुई है, दोबारा क्यों बना रहा है, ठीक है, एक नाम के दो आदमी तो प्रेजेंट हो नहीं सकते ना भाई। तो ये क्या है, बट पैकेज में देखो मैंने माई क्लास बनाई है, दोनों बनाई है अलग अलग जगह, ठीक है, ये यहाँ बनाई है, ये यहाँ बनाई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी इस पैकेज के अंदर है, क्योंकि ऊपर देखो अभी इसने बाय डिफॉल्ट लिख दिया पैकेज माई पैकेज टू, ठीक है। अगर मैं कोई क्लास बाहर बनाऊंगा तो वहाँ नहीं लिख, अभी इसमें जैसे क्या है, इसको जैसे तुम ये कर दो, काट दो, ठीक है, लो भाई कट गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, प्रोग्राम अभी भी रन होगा। लेकिन अगर आपको स्पेसिफाई करना है भाई, पैकेज क्या है, पैकेज होता है it is the collection of classes, sub classes, classes and sub classes. अभी सब क्लासेस पढ़ेंगे, वो होंगी हमारी बेटे वाली क्लासेस, बेटी वाली क्लासेस, ठीक है। तो हमारा यहाँ क्या हो गया, पैकेज बनाने के लिए अभी ये मेरे इस पैकेज के अंदर क्लास है कि नहीं, तो मैं बोलूँगा पैकेज कीवर्ड लिखूंगा, आगे जो भी मैंने फोल्डर का नाम रखा है वो आराम से शिद्दत से इज्जत से लिख दूंगा माई पैकेज टू, डन, ठीक है। अभी मैं जैसे माई क्लास के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ ना, मैं अपनी माई क्लास के अंदर अभी वाइड प्रिंट लिख दे रहा हूँ, ठीक है, वाइड प्रिंट मैंने मेथड बनाया, ओके, और मैं प्रिंट करवाता हूँ, चलो सिस्टम, ठीक है, hi my package two my package one, okay. अब देखो वापस आते हैं हम यहाँ पर, अभी हमने एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट बना रखा था, अभी मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ अपनी क्लास का, ठीक है। देखो अभी मैंने क्या बनाया, माई क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, बट ये एरर क्यों दे रहा है भाई, इसको एरर नहीं देना चाहिए। अगर ये एरर इसलिए दे रहा है क्योंकि हमारे अभी तक जो हमने क्लास एम्प्लॉय बनाई थी वो हमारी हमारे पास थी, उसी प्रोग्राम उसी फाइल के अंदर थी, बट अभी मेरे पास माई क्लास इधर नहीं है, वो पैकेज वन में पड़ी है, पैकेज टू में पड़ी है, मुझे नहीं पता। लेकिन मैंने मान के चलो भाई मैं तो अपने पैकेज वन से लेके आ रहा हूँ इंपोर्ट। अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, माई पैकेज वन को इंपोर्ट करना पड़ेगा।
तब मेरी बात बनेगी, ठीक है। तो मैंने लिख दिया डॉट स्टार लगा दिया तो हो जाएगा। अगर आगे भी अपन क्लास लिख सकते थे, ठीक है, क्लास का नाम आ जाएगा माई क्लास, तो ऐसे भी हो जाएगा। ओके, कोई स्पेसिफिक, क्योंकि हमने देखा था Java dot util dot star लगाया था, या स्कैनर करना है तो डॉट स्कैनर, स्पेसिफिक कोई क्लास इंपोर्ट करनी है तो क्लास, अगर सब कुछ इंपोर्ट करना है तो वो भी हो जाता है, ठीक है। अभी वो एरर चला गया। नाउ अभी देखो मैं बोलूँ माई क्लास बनाया ना मैंने, माई क्लास। नाउ अब मैं अपने प्रिंट मेथड को कॉल कर रहा हूँ, तो मैं क्या लिखा, ऑब्जेक्ट का नाम लिखूंगा डॉट, जो भी मेरे को मेथड चाहिए, स्टेट चाहिए, तो वो तो प्रिंट कर रहे हैं हम, ठीक है, माई क्लास डॉट प्रिंट। अभी यहाँ पर कोई प्रिंट मेथड नहीं दिख रहा हमारे को, कहीं और बनाए है, किसी और फोल्डर में बनाया है, लेकिन मैं सेव करके रन करूँगा तो मेरा यहाँ पर कौन सा दिखाते देखते हैं, सी हाई माई पैकेज वन, तो माई पैकेज वन से हाई आया हमारे को। अभी देखो मैजिक, मैं पैकेज टू कर दूं तो यहीं से एक चीज देखना, beauty of the oops. See hi package two, अभी पैकेज टू से हाई आया जैसे मैंने वहां किया, ठीक है, package two. This is the beauty of the OOPS. इससे हम क्या कर पा रहे हैं, रीयूज कर पा रहे हैं अपना कोड, ठीक है। बोला नहीं आपने सेम चीज़ ही तो लिखी, वहाँ भी प्रिंट वही करा, वहाँ भी प्रिंट ये वही किया, नहीं, दोनों जगह प्रिंट स्टेटमेंट अलग थी, ठीक है। ऐसी दोनों जगह लॉजिक्स अलग हो सकते हैं। जब आप कोई एक्स्ट्रा फीचर्स ऐड कर रहे हो, नया सॉफ्टवेयर में कोई नए फीचर्स ऐड करने की कोशिश कर रहे हो, उस क्लास के अंदर कुछ और फंक्शंस फंक्शनलिटी ऐड कर रहे होगे, कुछ और स्टेट, कुछ और डेटा मेंबर्स को बढ़ा रहे होगे, तो उनको भी आप यूज़ कर पाओगे ना। इससे क्या होगा, देखो एक ही जगह हमारे को सारा कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है ना। एम्प्लॉय, अब हम क्या है, एम्प्लॉय क्लास अलग बना देंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देंगे किसी को, भाई तेरे को ये फीचर बनाना है, तेरे को ये फीचर बनाना है, बाद में एक जगह लाके हम जोड़ सकते हैं, ठीक है। कोई एक्स्ट्रा नए फीचर पे काम हो रहा है, कुछ अपडेट पे काम हो रहा है, पुराने वाले कोड को हमें छेड़ना नहीं है, तो उसकी एक कॉपी बना के रख ली, अब उस कॉपी में हम चेंज कर रहे हैं, मेंबर्स, मेंबर फंक्शंस ऐड कर रहे हैं, ठीक है। कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमारे जो रियल टाइम में सॉफ्टवेयर चल रहा है उससे, ठीक है। उसकी कॉपी बन रही है, आगे चल के जब वो पैकेज रेडी हो जाएगा तो हमारे को बस इंपोर्ट करना है और उसकी सारी की सारी चीज़ें यूज़ हो रही है और जो एक्स्ट्रा करनी है वो कर लेंगे, ठीक है। अभी प्रॉब्लम हमारी वो नहीं है, प्रॉब्लम अभी वहीं के वहीं है। हम अभी हमने पैकेज बनाना सीख लिया, पैकेज के अंदर से इंपोर्ट करना सीख लिया, बट हमारा इनकैप्सुलेशन अधूरा है। इनकैप्सुलेशन कैसे पूरा होगा, देखो सबसे पहले मैं इस क्लास एम्प्लॉय को यहाँ से उड़ा देता हूँ, ठीक है। बोला ऐसा क्यों कर रहे हो गलती सर, अरे हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब हमने सीख लिया है ब्यूटी ऑफ oops क्या होती है। हमको एक में टेस्ट करना है और एक में अपना काम रखना है, ठीक है। तो अभी मैं एम्प्लॉय क्लास बनाऊंगा अलग से, पहले ये डिलीट करूँ मैं।
ठीक है, तो मैंने यहाँ बना ली है एम्प्लॉय क्लास। अभी टेस्ट जावा के अंदर हम आराम से यूज़ कर पा रहे हैं क्योंकि हमारा सेम फोल्डर के अंदर है, सेम पैकेज के अंदर, जैसा कि आप देख पा रहे हो। माई पैकेज वन और टू को क्लोज कर दूंगा तो एम्प्लॉय भी यही है, टेस्ट भी यही है। ओके, अभी मेरे को भाई सर वो बताओ, मेरे को फ़ोन नंबर और नाम चाहिए, उससे लेना देना नहीं है, ठीक है। वो ये है इंटरव्यूअर अभी तक यही है कि भाई अभी तूने वो काम तो करके ही नहीं दिया मेरे को, कौन सा, मेरे को फ़ोन नंबर नाम नहीं दिया, ठीक है अभी दे देते हैं। अभी यहाँ पर आता है कॉन्सेप्ट गेटर एंड सेटर का, गेटर एंड सेटर। अभी गेटर सेटर कुछ नहीं है, मेथड ही है, ठीक है। इस बार हम मेथड बनाएंगे और उन मेथड को कॉल कर सकता होगा हमारा ऑब्जेक्ट, डायरेक्ट हमारी डेटा मेंबर्स को नहीं छेड़ पाएगा। अगर मेरे को कोई भी मान के चलो, अगर मेरे को फ़ोन नंबर देना है तो मैं फ़ोन नंबर का गेटर बनाऊंगा, उस गेटर से वो गेट कर लेगा, ठीक है। और अगर चेंज करना चाहता है तो सेटर बना दूंगा तो सेट कर देगा। लाइक मेरा कोई एक डेटा इंजीनियर है जो अपना सभी डेटा होल्ड करता है, ठीक है, सबका स्टोर करता है, जितने एम्प्लॉयज़ है उनका फ़ोन नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ, सब कुछ, तो उसको मैं कौन सा एक्सेस दे दूंगा, सेटर वाला। और जिसको मेरा डाटा चाहिए सिर्फ फ़ोन नंबर नाम, चेंज ना कर पाए डाटाबेस में कहीं, तो उसको मैं कौन सा मेथड दे दूंगा, गेटर, ठीक है। ले भाई तू सिर्फ गेट कर सकता है, चेंज कुछ नहीं सकता। जो मेरा एडमिनिस्ट्रेटर है वो चेंज कर सकता है, उसको दे दिया गेटर भी और सेटर भी, ठीक है। तो मैं अलग से एक क्लास बना सकता हूँ, राइट, उसमें मैं एक्सेस दे सकता हूँ, ठीक है। तो अभी ये कैसे होगा, देखो कुछ नहीं है, जब भी गेट करना है तो गेट करने के टाइम पे वैल्यू रिटर्न होगी, और सेट करना है तो वैल्यू अपडेट होगी। ओके, ऐसे मेरे को नेम देना है तो किसका गेटर बना दूंगा, नेम का, ठीक है, रिटर्न नेम। तो मेरे ऐसे गेटर बन गया, फ़ोन नंबर का भी और नाम का भी। अब मुझको फ़ोन नंबर और नाम चाहिए तो मैं यहाँ के लिख दूंगा पीएच की जगह लिख दूंगा गेट पीएच। लो भाई अभी मेरा फ़ोन नंबर आ गया। अब मेरे को ऐसे नाम चाहिए होगा तो नाम भी ऐसी कॉपी इसको करके एक बार रख देता हूँ, और मेरे को नाम भी चाहिए होगा तो मैं क्या लिख दूंगा, गेट नेम। बस ये क्या है, आपको पढ़ने में भी इजी रहे, ठीक है, बंदा समझ पाए, इसीलिए नेमिंग कन्वेंशन वैसी होती हैं। आपके जाने के बाद कोई इंजीनियर आएगा, उस कोड पे काम करेगा, उसको भी तो समझ में आए क्या गेटर है क्या सेटर है, तो उसी हिसाब से रखा है। देख लो गेट नेम और गेट पीएच, उसी हिसाब से नाम रखा है, गेट नेम और गेट पीएच, ठीक है। लेकिन एक चीज़ देखना, यहाँ पर मैंने गलती कर दी है, गेट नेम तो ठीक है, नेमिंग कन्वेंशन हमेशा कैमल केस में होती है, गेटर सेटर। कुछ तो हमारे जो आईडी यूज़ करोगे, एक्लिप्स हो गया, इंटेलिजे हो गया, वो खुद ही गेटर सेटर बना देता है, ठीक है। तो इसमें देखोगे आप बीच वाला जो अल्फ़ाबेट है, ठीक है, वो कैपिटल हो जाता है जब भी आपका चेंज होता है, वेरिएबल नेम शुरू होगा। ओके, अभी तो ठीक है, हम इतना वो अच्छा नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सी जीरो और नल, हाँ भाई हमने कोई नाम रखा नहीं है एम्प्लॉय क्लास के अंदर, ठीक है, और जीरो वैल्यू है, क्योंकि ऑब्जेक्ट वैल्यू होल्ड करता है, और वैल्यू हमने कभी होल्ड करवाई नहीं है। हमने कभी अपने इंजीनियर को फ़ोन नंबर और नाम डाला है? अगर डाला ही नहीं है, स्टोर ही नहीं कराया, तो वो कहाँ से दे देगा? ज़ीरो और नल ही तो देगा खाली, क्योंकि जो हमारी क्लास है वो तो एक खाली एक नक्शा है, ब्लूप्रिंट सा ही है, जिसकी वजह से ऑब्जेक्ट बनता है, और लॉजिक है वो। क्लास तो हमारा लॉजिक है, एक्चुअल में तो रियल लाइफ में क्या है, फिजिकल एंटिटी हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हम पढ़ेंगे कंस्ट्रक्टर। ओके, अभी जैसे मैंने कोई एम्प्लॉय बनाया, नया इंजीनियर बनाया है, इंजीनियर वन टू, तो मैं इसमें वैल्यू डाल सकता हूँ कि भाई उसका कोई नाम है, मान के चलो, तो मैंने नाम बोल दिया भाई शिवम, ठीक है, शिवम नाम है, और इसका फ़ोन नंबर है, ठीक है, फ़ोन नंबर हो गया मेरा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन तो नहीं होता है, ठीक है, वो इंटीजर वैल्यू होल्ड करवा। अभी बोलोगे ये रेड कैसे दे दिया, यस, लेकिन आप एक चीज़ याद करो, जब हमने, लेकिन आप एक चीज़ याद करो, जब हमने स्कैनर बनाया उसमें सिस्टम डॉट इन डाला तब प्रॉब्लम नहीं हुई थी। यस, तो हमारे कुछ टाइप्स के कंस्ट्रक्टर होते हैं, और ये कंस्ट्रक्टर जैसे मैंने बताया ये कंस्ट्रक्टर है। अभी कंस्ट्रक्टर में मैं वैल्यू डाल रहा हूँ तो कंस्ट्रक्टर विद पैरामीटर हो गया बनाते हैं। कंस्ट्रक्टर का क्या है, जो भी आपने क्लास का नाम रखा है ना उसी का मेथड बना दो, बट नॉन रिटर्न टाइप होना चाहिए, कोई वो रिटर्न विटर्न नहीं करेगा, कोई रिटर्न टाइप नहीं होगा उसका, ना ही वॉइड होगा, ना ही इंट होगा, ना स्ट्रिंग होगा, ना नाम होगा, ठीक है। आपको सिर्फ रखना है क्लास का नाम, और आपको क्या कर देना, दो ब्रैकेट लगा देना, खोलना बंद, बस, ठीक है। अभी इसके अंदर आपको कोई वैल्यू रखनी है, वैल्यू रख दो। अब जैसे मेरे को फ़ोन नंबर था, फ़ोन नंबर आ रहा था, ठीक है, और देखते हैं फ़ोन नंबर, ठीक है, और मेरे को क्या आ रहा था, नेम, तो वो नेम में यहाँ हो जाएगा, नेम आ रहा था एम्प्लॉय नेम, ठीक है, E M P name, okay. बोला यहाँ पर कहाँ आ रहा है, नहीं आ रहा तो लाओ ना फिर विथ पैरामीटर डालो इसमें। तो हम क्या बोल देंगे, पहले हमने नाम डाला इसमें, ठीक है, तो string employee name, okay, comma string comma int phone number, ठीक है, सेव किया, एरर सारे गायब। अभी देखो सेव कर दिया है हमने, और यहाँ पर आते हैं, लेट्स रन अगेन। इस बार क्या आया, ट्वेंटी वन और शिवम, यही मैंने डाला था, शिवम और ट्वेंटी वन। अच्छा ऊपर देखो ये जावा में एक्सटेंशन है, ये दे देता है, ठीक है ना, एम्प्लॉय नेम और फ़ोन नंबर जा रहा है, ठीक है, तो यही हमारा यहाँ आउटपुट में आ रहा है, जिसको हमने गेटर से ले लिया। अगर मैं एक्सेस करना चाहूँ, यहाँ तक तुम समझ गए कि नहीं, ठीक है। अब ये सिक्योरिटी के लिए यूज़ हो रहा है, और ये एक्चुअल में इनकैप्सुलेशन है। जब वो आपसे एग्जाम्पल पूछे तो आपको क्या बोलना है, गेटर सेटर इंक्लूड करके दे देना है, दो के बना देना, दो के मत बनाना। अभी जैसे मैंने किसके नहीं बनाए, मेरे को अगर कोई वो चाहिए एम्प्लॉय आईडी, तो मैं इंजीनियर एम्प्लॉय आईडी डाल दूंगा, क्या आ जाएगी बताओ, एरर देगी कि नहीं देगी? देखो रन करके देखते हैं।
सी एरर दे दिया, क्या दे दिया वही, can not find symbol something something, क्योंकि भाई इसको एम्प्लॉय आईडी मिलेगी नहीं कभी, है ना। क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि एम्प्लॉय आईडी हमारी प्राइवेट है, हमने दी ही नहीं है, एक्सेस ही नहीं दिया। सो नाउ इनकैप्सुलेशन क्या बनता है? Wrapping of a data in a single unit with hiding the data, with hiding the data details from another class. हमको एक्सेस देना है कि नहीं देना, वो वाला, ठीक है। अब बैंक अकाउंट सबको पकड़ा तो रहने देंगे सबके, वरना तो लग जाएगा, ठीक है। तो एक जो हमारे मार्केटिंग वाले बंदे होंगे, बैंक, बैंक का सॉफ्टवेयर बना रहे हो मान लो, एक कोई मार्केटिंग वाला बंदा है, तो उसको मार्केटिंग के लिए सिर्फ फ़ोन नंबर दिया जाएगा, नाम दिया जाएगा, हेलो सर हम इस बैंक से बोल रहे हैं, क्या आप क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहते हो, ठीक है, यस नो, ओके। ये होती हैं चीज़ें। तो समझ रहे हो मेरी बात, यहाँ तक मेरी भावनाएं समझ आ रही हैं, ठीक है। तो ये गेटर सेटर बना के दोगे तो आपका इनकैप्सुलेशन पूरा होगा। इनकैप्सुलेशन का मतलब ये है wrapping of a data in a single unit with hiding the data details. Okay, now confusion हो जाएगी आगे जो आप पढ़ोगे एब्स्ट्रैक्शन उससे भी, ठीक है। अभी बात कर रहे थे हम जो कंस्ट्रक्टर बनाया, इससे पहले हमने कंस्ट्रक्टर नहीं बनाया था, ठीक है। अभी हमने वैल्यू डाली है तो ये हमारा कंस्ट्रक्टर विद पैरामीटर बन गया। तो हमारे चार टाइप के कंस्ट्रक्टर होते हैं, default constructor, copy constructor, parameterise constructor, private constructor. ये कौन सा है? कंस्ट्रक्टर विद पैरामीटर, यानी कि पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर। अभी बाय डिफॉल्ट कौन सा होता है, जो हमने बनाया ही नहीं था अपने प्रोग्राम में, ठीक है, फिर भी हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्टर कॉल किया। ये java के पास बड़ी ऐसी चीज़ है, वो खुद का कंस्ट्रक्टर बना देता है। लेकिन अभी मान के चलो मेरे को कोई डिटेल विटेल नहीं देनी होती, ठीक है, सिंपली ये बनाता मैं एम्प्लॉय इंजीनियर टू न्यू एम्प्लॉय, बस, ठीक है। इस बार मैंने ये किया है तो बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर है। अभी ये एरर देगा, क्यों देगा? क्योंकि मैंने कोई अगर कंस्ट्रक्टर विद पैरामीटर बनाया अपने प्रोग्राम में और उसके बाद मैं अपना बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कॉल करने की कोशिश करूंगा तो नहीं होगा, क्योंकि बोलेगा भाई java बोलेगा यार एक बार तूने कंस्ट्रक्टर विद पैरामीटर बनाया, दूसरी बार भी बना लेना फिर बिना सिंगल के, सिंगल कंस्ट्रक्टर जो भी होता है सिंपल कंस्ट्रक्टर, ठीक है, मतलब कुछ तो तू गड़बड़ कर रहा है, ठीक है, तो वो भाई तुमको बनानी पड़ेगी, फिर java नहीं बनाएगा अगर तुमने कंस्ट्रक्टर विद पैरामीटर बनाया और विदाउट पैरामीटर नहीं बनाया तो। तो आपको अब बनाना पड़ेगा अपना खुद का कंस्ट्रक्टर, जिसको कहते हैं सिंपल कंस्ट्रक्टर, ठीक है, एम्प्लॉय, और इसके बाद ये हो गया, ठीक है। इसमें आप कोई फ़ोन नंबर अब रिप्लेस कर दो, मैं जैसे टू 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 डाल दिया, ठीक है। नेम है, नेम मैं लगा दे रहा हूँ, बताओ क्या लिख दूँ, लिख देते हैं विक्की, चलो अपने दोस्त का नाम आज याद आया गया, ठीक है, विक्की लिख दिया। अभी मैं सेव करता हूँ, ये बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू अब जाएगी। अभी मैंने यहाँ पर क्या किया है, इसको ज़रा हटाओ, ठीक है। अभी मैंने इंजीनियर टू, अब इंजीनियर टू का फ़ोन नंबर लेते हैं, इंजीनियर टू का नेम। देखो मैंने कोई इंजीनियर टू की वैल्यू डाली है नहीं, क्योंकि देखो जो हम डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ को ही डालता है, और आपको कोई स्पेसिफिक बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू रखनी है क्योंकि डेटाबेस में आप नल नहीं डालना चाहते, ठीक है, और नेम में तो नल जाएगा, तो आप कुछ एक्स वाई जेड नाम रख देना चाहते हो, तो वैसा कुछ होता है, ठीक है। अब बड़े बड़े सॉफ्टवेयर बनाओगे तब ज़्यादा अच्छे से समझोगे। अब ये समझते हैं, यहाँ पर हमने कोई फ़ोन नंबर नाम नहीं दिया, इंजीनियर टू का फिर भी आएगा। देखो विक्की और टू टू टू, क्योंकि हमने बाय डिफ़ॉल्ट नाम हमने खुद लिख दिया। तो ये जब हम बाय डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर अपना बनाएंगे that is called simple constructor, जिसमें हमने डिफ़ॉल्ट वैल्यू असाइन कर सकते हैं। और अगर आपने अगर एक बार पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर बना लिया अपने प्रोग्राम में तो java नहीं देगा, बोलेगा तू खुद बना। और अगर आपने नहीं बनाया तो java दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है, वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू डाल देगा अपनी जो भी उसके पास होगी, ठीक है, डेटा मेंबर्स में। ओके, अभी यहाँ तक आप बीओटी समझ गए कोड की कि नहीं समझ गए? इनकैप्सुलेशन क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। कंस्ट्रक्टर क्लियर हो गया। अभी कंस्ट्रक्टर में ये क्या है, ये हो गए तुम्हारे दो, ठीक है। अभी मैं एक और चीज़ बताऊं आपको, आ, ये वाला, ठीक है, प्राइवेट, ठीक है। अगर मैं इसको लिख दूं प्राइवेट, प्राइवेट, ठीक है, प्राइवेट जैसे ही मैं लिख दूंगा, इसके बाद जाते हैं। अब देखो इसको ज़रा मैं कमेंट कर दूं क्योंकि उसको प्राइवेट नहीं किया था मैंने, ठीक है। अभी मैंने कंस्ट्रक्टर बनाया बट प्राइवेट कर दिया, एरर आ रहा है कि नहीं आ रहा? सेव करूंगा, रन करूंगा, देखो सी आउटपुट इज एरर, कुछ एरर आ गया, कुछ मिलेगा नहीं उसको, ठीक है, मिल नहीं रहा होगा, कोई आर्ग्यूमेंट नॉट फाउंड वगैरह वगैरह बोलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, आप कभी भी किसी भी क्लास के कंस्ट्रक्टर को प्राइवेट कर दोगे तो उसका ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। ये फिर से एक और पॉइंट जो जुड़ जाता है आपकी सिक्योरिटी में। तो कभी आपसे पूछा जाए why we create private constructor, yes पूछा जाता है, क्योंकि जब चार टाइप पूछे जाएंगे एक इसमें यही हरकतें कर रहा होता है, ठीक है। तो आपसे पूछेगा why we create private constructor, because क्यों, सिक्योरिटी पर्पस। अगर मेरे को किसी क्लास का एक्सेस देना नहीं है, डायरेक्ट मेरी कोई क्लास का ऑब्जेक्ट ना बना ले यार, कुछ करना ले उससे गड़बड़, सीधा मेरे बैंक अकाउंट की बैंक की मेन क्लास वही है, तो उसके ऑब्जेक्ट्स मैं दे ही नहीं रहा हूँ किसी को, ठीक है, तो उसमें मैं प्राइवेट कंस्ट्रक्टर बनाऊंगा, और देने हैं तो नहीं बनाऊंगा। फिर बोला अच्छा हम सिंपल कंस्ट्रक्टर क्यों बनाते हैं, क्योंकि क्योंकि अगर हमने पैरामीटराइज वाला बना दिया, पैरामीटर वाला, तो भाई वो java अपना फीचर नहीं देगा, फिर तुम्हारे को बनाना पड़ेगा, इसलिए हम सिंपल भी बनाते हैं, ठीक है। एक कॉपी कंस्ट्रक्टर भी होता है, पढ़ लेना। ये हमारा प्राइवेट कंस्ट्रक्टर क्लियर हो गया, तुम्हारा इनकैप्सुलेशन क्लियर हो गया। तुम्हारे को कभी भी इनकैप्सुलेशन का एग्जाम्पल पूछता है तो आपको गेटर सेटर से दो वैल्यू प्राइवेट में रखना और दो दे देना, गेटर सेटर बना देना उसके, ठीक है। अभी हमने गेटर बनाए, सेटर नहीं बनाए। सेटर क्या मतलब भाई मेरे को अगर कोई वैल्यू ना, अगर मेरे को कोई वैल्यू को अपना सेट करना पड़ता, अपडेट करना पड़ता, ठीक है, जैसे मेरा विक्की और टू टू आ रहा है बाय डिफॉल्ट, मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ, ठीक है, अभी देखो मैं चाहता हूँ सेटर बनाऊंगा, तो अभी मेरे क्या बन गए, दो सेटर भी बन गए, सेट फोन नंबर और सेट नेम, ठीक है। अभी एक चीज़ देखना, ये कौन से में अपडेट कर रहे होंगे, ये ऊपर वाली वैल्यू पीएच और नेम, और जो बाय डिफॉल्ट क्या डल रही है 222 विक्की विक्की विक्की। ओके, अभी तुम देखना मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, सी अभी तक गेट कर रहा था ना, अभी मैं कुछ करता हूँ, ठीक है। इंजीनियर टू, ये बाबू है हमारे, अभी हमने कंस्ट्रक्टर में कोई वैल्यू डाली है, नहीं डाली है। अभी मैं अपडेट करना चाहता हूँ, ये यानी कि मैं किसी और को एक्सेस दे रहा हूँ, यूँ समझ लो। इंजीनियर टू, अभी मैं क्या करा, सेट, सेट नेम करा है, ठीक है। नेम अब मैं विक्की से डाल रहा हूँ, मान के चलो कोई मेरा नाम है विक्रम कर दिया, ठीक है, विक्रम। ओके, अभी मेरा वो विक्की नेम अपडेट हो जाएगा, डिफॉल्ट वैल्यू, ठीक है। Same engineer two dot set phone number करना है, फ़ोन नंबर, दोबारा फ़ोन नंबर डाल दो, पिछली बार टू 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 था, अब मैं थ्री थ्री कर रहा हूँ, ठीक है। सेव करते हैं, अब यही सेम कोड डिफरेंट आउटपुट देगा। सी सी थ्री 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 विक्की, बोला है थ्री थ्री तो अपडेट हुआ, विक्की क्यों नहीं अपडेट हुआ, हमने तो नाम लिखा है देखो बाकायदा विक्रम। हम्म, यही तो समझाना था तुमको बाबू। देखो यहाँ पर क्या है हमारा नेम, नेम, नेम कहाँ गया भाई, सेटर ये रहे भाई, यहाँ भी नेम है, ध्यान से पढ़ो, नेम, ऊपर आओ पेज अप, यहाँ पर क्या है नेम। अब भाई हमारा जो कोड है वो बोल रहा है कौन सा नेम है भाई, तूने दो नेम बना दिए। अरे यार कंफ्यूज तो हमने कर दिया बेचारे को। अब जब हमने कंफ्यूज किया तो कंफ्यूजन कौन दूर करेगा, हम ही करेंगे? नहीं, हम नहीं करेंगे। प्रोग्राम ने इसमें लिखा हुआ java ने बोला है अगर ज़्यादा कुछ है, क्योंकि देखो यार दोबारा फिर नेम नेम एक ही सही लगता है, है ना। अब बोलो नेम वन लिखा है, नेम टू लिखा है, खुद ही भूल जाओगे। तो हमारी जो नेमिंग कन्वेंशन वो कैसी है, रियल लाइफ जैसी है। अब मैं कोई नेम को अपडेट कर रहा हूँ तो एक नेम ही दोबारा वेरिएबल भी तो बना सकता हूँ, तो एक क्लास का वेरिएबल हो सकता है और एक मेरा हो सकता है पैरामीटर वाला वेरिएबल हो, बट दोनों नेम है, ठीक है। तो इंसान के लिए तो सही है। अब कोड को डिस्टिंग्विश करना है तो यहाँ लगा दो दिस, बस। अब जैसे ही तुम दिस लगा दोगे तो दिस डॉट नेम का मतलब क्या हो, तो दिस डॉट नेम का मतलब क्या हो जाएगा कि ये अब कोड जो ये वाला नाम है पहले वाला वो हो गया तुम्हारा क्लास का डेटा मेंबर, और ये दूसरे वाला जो तुम्हारे को पैरामीटर में पास होके मिला है। बस। अब सेव करते हैं, इस वाली फाइल में जाओ, सेव करके दोबारा से रन करते हैं। सी थ्री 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 विक्रम और थ्री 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 विक्की, इस बार अपडेट हुआ, कोई कंफ्यूजन नहीं हुई हमारे कोड को भी और हमको भी, ठीक है। इसलिए गेटर और सेटर यूज करते हैं क्योंकि इनकैप्सुलेशन इनकम्प्लीट है बिना गेटर और सेटर के, ठीक है। यहाँ तक सब डन, क्लियर?
दिमाग से या टॉपिक क्लियर हो गया, टॉपिक क्लियर हो गया है ना, कि encapsulation wrapping of a data in a single unit. एक क्लास बनाते हैं, क्लास के अंदर कुछ हम डेटा मेंबर्स बनाते हैं, कुछ मेंबर फंक्शंस बनाते हैं, ठीक है, विद हम जिनको एक्सेस देना है उनके गेटर सेटर बनाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमारी क्या पूरी क्लास मैंने किसकी बना दी, इनकैप्सुलेशन की। ओके, एक और होमवर्क है, दोबारा वही असाइनमेंट, ठीक है, स्पून फीडिंग नहीं, इसमें हमने ये दिस यूज किया ना, इसमें हमने एक दिस यूज किया है, ठीक है, डिस्टिंग्विश करने के लिए दिस और भी जगह यूज होता है, ठीक है, दिस कंस्ट्रक्टर भी बनता है, ठीक है। तो दिस कीवर्ड को जाकर तुम्हें रिसर्च करनी है, पढ़ना है, ढूंढना है, खुद ट्राई करना है, कोड करना है। वीडियो फिर से चैनल पे मिल जाएगी, बट पहले खुद ट्राई करो, दिस कंस्ट्रक्टर भी बना के देखो, ठीक है। कंस्ट्रक्टर के लिए क्या करना पड़ेगा, यही दोबारा ब्रैकेट है ना, ये लगाओ, इस पे थोड़ा स्टडी करना, दिस पे असाइनमेंट नंबर टू, पहला पता है क्या है, टू पता चल गया। अब आगे मूव करते हैं अगले पिलर पे। सो, हमारा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पिलर है OOPs का, that is called abstraction. What is the abstraction? देखो बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं इनकैप्सुलेशन और एब्स्ट्रैक्शन में। इनकैप्सुलेशन में बंदा बोल देता है हाइडिंग द बैकग्राउंड डिटेल्स, ठीक है, और एब्स्ट्रैक्शन में भी <laughs> बोल देता है हाइडिंग द बैकग्राउंड डिटेल्स, बोलेगा इंटरव्यूअर फंसाता है वहां पर कि भाई मुझे प्रॉपर डिफरेंस दो, what is encapsulation, what is abstraction with example. तो बोलोगे इनकैप्सुलेशन में बंदा लिख देता है, ठीक है, गेटर सेटर, बट एब्स्ट्रैक्शन में फिर फंसता है, उसको याद नहीं होता। इस बार मैं दूंगा, ठीक है, एग्जाम्पल याद रहेगा। एक चीज याद रखना मेरी, वो क्या है कि encapsulation, wrapping of a data in a single unit, वो क्लास बनाना, डेटा मेंबर, ये सब, प्लस लिख देना डाटा हाइडिंग। क्या? Data hiding. एब्स्ट्रैक्शन में क्या होता है? इंप्लीमेंटेशन हाइडिंग, इंप्लीमेंटेशन हाइड करता है, ठीक है। अभी एग्जाम्पल समझते रियल लाइफ। देखो कभी भी अगर आपने आईफोन यूज़ किया, हाँ किया, एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ किया, किया, दोनों में एक डिफरेंस है। आईफोन और एंड्रॉयड में क्या डिफरेंस है ये बताओ मुझे, बताओ जल्दी से कमेंट में। सबसे ज़्यादा मार्केट में क्या है? एंड्रॉयड। आईफोन तो नहीं है, ठीक है। क्यों? देखो एंड्रॉयड ओपन सोर्स है, एंड्रॉयड ओपन सोर्स है, iPhone iOS, right, iOS open source नहीं है, ठीक है, वो प्राइवेट कंपनी ओन करती है। अभी इसमें ये क्या पंगा है, देखो आईफोन नहीं चाहता ना कि भाई उसकी तुम कैसे फीचर्स हैं, क्या बना है, कैसे बनी है, उसकी इंप्लीमेंटेशन देख लो। अगर देख लोगे तो अपना आईफोन नहीं बना लोगे। सेम अगर मान के चलो कोई गाड़ी है, ऑडी है, ऑडी मर्सिडीज फरारी अपने फीचर्स दिखा देगी, अपनी डिटेल्स दिखा देगी, ठीक है, सब कैसे बन रहा है क्या है, तो कुछ इस प्रकार की दिखेगी, ठीक है। सब जगह सिक्योरिटी खत्म उसकी, कोई भी कुछ भी आके सारे पार्ट्स पढ़ सकता है, देख सकता है।
बना सकता है, खुद की ऑडी, खुद की बीएमडब्ल्यू में घूम सकता है, खुद के आईफोन बना लेगा। इसलिए कंपनी तो नहीं चाहती ना। चाहेगा इंस्टाग्राम बन जाए, फेसबुक बन जाए, व्हाट्सएप बन जाए, नहीं चाहेगा, कोई कंपनी नहीं चाहेगी। टिकटॉक बन जाए, नहीं बनेगा। बन रहे हैं क्योंकि वो अलग इंजीनियर हायर कर रहे हैं, वो अलग से कोड लिखा जा रहा है, बट वो कोड तो नहीं यूज हो रहा ना, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड एब्स्ट्रैक्शन। यहाँ पर किसकी जरूरत पड़ती है सॉफ्टवेयर में? एब्स्ट्रैक्शन की। हम नहीं चाहते हमारे अंजर पुंजर दिख रहे हो, हम चाहते हैं जो एसेंशियल चीजें हैं वही दिखे, वही एक्सेस कर पाए आदमी। बोला ये तो इनकैप्सुलेशन में हुआ। इनकैप्सुलेशन में डाटा कंट्रोल कर पा रहे थे, इनकैप्सुलेशन में हम डाटा कंट्रोल कर पा रहे थे। अगर मेरे को फ़ोन नंबर देना है तो दूंगा, ठीक है, नाम देना है तो दूंगा, गेटर बनाऊंगा, सेटर बनाऊंगा, नहीं बनाऊंगा तो नहीं जाएगा। हम्म, लेकिन मैं कोई इंप्लीमेंट, जो मैं क्लास का स्ट्रक्चर था, ठीक है, कोई क्लास का स्ट्रक्चर जो है उसमें employee ID, name, date of birth, ये सब कुछ था, उसको बंदा जाकर चेंज कर सकता है, उसके स्ट्रक्चर को मॉडिफाई कर सकता है और वो बोलेगा लो भाई मेरा सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है। सेम जैसे इसमें जाके इंजन चेंज कर दे, अभी यूट्यूब पर वीडियोस बनती रहती है ना, वो पुरानी गाड़ियों को मॉडिफाई किया जाता है, ये है वो, ठीक है। तो वैसे कुछ company don't want to be compromise with this security, this is the high security, right. Now this is called abstraction. Abstraction is the process in which we hide the background implementation details. Okay, it provides only essential information which user want or which company wants to be provide. Okay, जितना कंपनी को चाहिए उतना देगी, जितना यूजर को चाहिए उतना ही वो ले पाएगा कंट्रोल। ओके, उतनी ही इंफॉर्मेशन इंप्लीमेंटेशन डिटेल्स उसको मिलेगी। अभी इस एब्स्ट्रैक्शन को अचीव कैसे किया जाता है, ठीक है, मतलब बनाया कैसे जाता है, इंप्लीमेंट कैसे किया जाता है कोड में, दो तरीके होते हैं एब्स्ट्रैक्शन को इंप्लीमेंट करने के। एक होता है हमारा एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड और एक होता है हमारा इंटरफेस। थोड़ा सा मुश्किल, एब्स्ट्रैक्शन एब्स्ट्रैक्ट समझ गए, एब्स्ट्रैक्शन इंटरफेस नहीं समझे। इंटरफेस एक्चुअल में हमारा ब्लूप्रिंट होता है। क्या होता है? ब्लूप्रिंट, ठीक है। अभी मान के चलो कोई घर बनाना है, बिल्डिंग बनानी है, ठीक है, कहाँ रूम होगा, कहाँ बाथरूम होगा, कहाँ पार्किंग होगी, ऐसा कुछ नक्शा बनवाओगे, यहाँ बाथरूम है, यहाँ रूम है, यहाँ किचन है, ठीक है, यहाँ पर कहीं तुम्हारी स्टेयर्स जा रही हैं, टक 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 टक, ठीक है, यहाँ पर तुम्हारा कोई मेन गेट, एंट्री गेट, ठीक है। अच्छा थोड़ी बेकार सी ड्राइंग बन गई, ओके लीव इट नाउ. तो मैं क्या कह रहा था, हाँ ब्लूप्रिंट। तो ऐसे ही हमारे सॉफ्टवेयर के बनने से पहले सॉफ्टवेयर का कुछ ब्लूप्रिंट बनाया जाता है। ऐसे ही थोड़ा ना, हाँ चल भाई आज हम लाइक का बटन बनाएंगे, आज हम सब्सक्राइबर का बटन जोड़ देंगे, आज हम ये कर देंगे, आज वो कर देंगे, ऐसा नहीं होता है। एक्चुअल में एक ब्लूप्रिंट बनता है, उसको हम इम्प्लीमेंट करते हैं क्लास के अंदर। और जो ये चीज़ मैंने आपको एक स्टार्टिंग में बताई थी, क्या बताई थी, वो क्या थी, एक सबसे पहले हम पैकेज बनाते हैं, पैकेज के अंदर इंटरफेस बनता है, इंटरफेस को इम्प्लीमेंट क्लास कर रही होती है और उससे ऑब्जेक्ट बनते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो एक क्लास के बहुत सारे ऑब्जेक्ट बन सकते हैं, ठीक है, एक कार के बहुत सारे कार बन सकते हैं, बहुत सारी बीएमडब्ल्यू कार और तुम्हारी ऑडी हो गई, फॉर्च्यूनर हो गई, स्कॉर्पियो हो गई, है ना, ये मारुति सुजुकी की हो गई, ठीक है, कार की कैटेगरी में आ गई, बाइक बना दी तो बाइक में आ गई हायाबुसा, बीएमडब्ल्यू, निंजा, ठीक है, बहुत सारे ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, एक ही प्रॉपर्टी होल्ड करते हैं इसलिए। नाउ तो सेम जो प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है ना ऑब्जेक्ट, वो क्लास के अंदर हमारी बनी हुई है, बट उससे पहले डिक्लेयर हो जाती है हमारी इंटरफेस के अंदर। इंटरफेस में सब डिक्लेरेशन का पार्ट है, ठीक है। यहां से एक और चेन बढ़ जाती है, ये सिक्योरिटी को फुलफिल करती है और ये हमारी होती है एब्स्ट्रैक्शन लेयर, ठीक है। ये हमारा कौन सा पिलर बन जाता है, एब्स्ट्रैक्शन पिलर, ओके। हाँ, तो एक चीज़ ज़रूर याद रखना, अगर जब भी आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है व्हाट इज द एब्स्ट्रैक्शन, तो ये तो हो नहीं सकता कि आपसे ये वाला क्वेश्चन ना पूछा जाए how we can achieve the abstraction, ठीक है। आप बोलते हो due to abstract method, due to interface बोलोगे, तो आपके पास एक क्वेश्चन फिर से फेंक के मारेगा, आप हंड्रेड परसेंट अचीव कैसे कर सकते हो, मुझे ये बताओ, ठीक है। तब आप कहाँ बोलोगे, एब्स्ट्रैक्ट बोलोगे या इंटरफेस बोलोगे? तब आपको बोलना है we can achieve hundred and one percent abstraction using interface, ठीक है। बिकॉज हम एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाते हैं तो हमारे अंदर कुछ मेथड्स होते हैं एब्स्ट्रैक्ट क्लास के अंदर, वो मे बी एब्स्ट्रैक्ट हो सकते हैं और मे नॉट बी। और एब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है कि भाई डिक्लेरेशन है, सिर्फ क्या है, डिक्लेयर है, यूं मान लो डिक्लेयर है, कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं है, ठीक है। अभी इसका मैं कोड दिखाता हूँ, ठीक है, क्योंकि विद कोड मांगेगा, जो भी बंदा मांगेगा वो पूछेगा व्हाट इज एब्स्ट्रैक्शन, तो आपको बोलना है abstraction is the process in which we hide the background implementation details and provide essential information only. Okay, now जब वो पूछे how we can achieve it, we have a two ways, first abstract, second interface. How we can achieve hundred and one percent means hundred percent, तो उसका मतलब हो गया interface only. Okay, let's do it. तो अभी जैसे हमने लास्ट एग्जांपल बना रखा है एम्प्लॉय, ये सब है, ठीक है, लीव इट। एक नई क्लास बनाएंगे हम, हमारी क्लास बन रही है bank, okay, bank dot java, ठीक है। अभी क्या है, मैंने एक क्लास बना ली पब्लिक क्लास बैंक, ओके। इसके आगे सिंपल मेरे को क्या करना है, एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड लगा दूंगा, कभी भी कहीं भी लगा दो एब्स्ट्रैक्ट। तो अभी ये क्या हो गई, हमारी एब्स्ट्रैक्ट क्लास बन गई, ठीक है। अब इसके अंदर आप दो चीजें कर सकते हो, क्या आप मैं, अ, मेंबर्स बना सकते हो, ठीक है, डाटा मेंबर्स, और क्या रख सकते हो आप, मेंबर फंक्शंस भी बना सकते हो, मेंबर फंक्शंस। नाउ अभी मेंबर फंक्शंस में ही एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन किसके अंदर होती है, मेंबर फंक्शंस के ही अंदर कुछ लॉजिक लिखा जाता है।
Am I right? Now अगर मैं इस लॉजिक के आगे, मतलब जो भी मेंबर फंक्शन के आगे अगर मैं एब्स्ट्रैक्ट लगा दूं, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट लगा दूं, तो हम अब इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते इसके अंदर। यस, हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। ये चीज़ मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ, ठीक है। नेम लिया हमने, कोई भी हमारा जो बैंक में कस्टमर है उसका नाम स्टोर करना है, ओके लिव इट। अभी मेरे को उसकी जो भी अकाउंट में, अकाउंट में बहुत सारे बैंक अकाउंट होते हैं, सेविंग अकाउंट होता है, उसकी जितनी अर्निंग्स दिख रही है, इनकमिंग, विदड्रॉल, सब कुछ, ठीक है, डिटेल्स होती है। अब कोई कर सकता है रीड, कोई कर सकता है राइट, राइट। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला मैं रीड करना चाहता हूँ अपनी सेविंग डिटेल्स जो भी है, ठीक है, तो वाइड रीड क्या डाला है मैंने, रीड डेटा जो भी है, रीड मान लो, read data, okay, read data. अभी मैं क्या है, पूरे बैंक अकाउंट में जितने भी नाम है, जितना भी सब कुछ है, सब डाटा यूँ समझ लो, उसको मैं रीड मेथड बना दिया मैंने। अब यहाँ रीड कर सकता हूँ, ठीक है, मैंने बोल system dot out dot print l n, okay, अभी मैं I can read the data, okay. अभी इसके अंदर कुछ इम्प्लीमेंट होता, कुछ लॉजिक होता, ठीक है, कुछ भी, फॉर एग्जांपल कोई एपीआई कॉल हो रही होती है, सब कुछ सपोज कर लो, ठीक है, वहाँ से डेटा कॉल हो रहा तो सब कुछ हो जाता। कैसे? क्योंकि मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता और वहाँ से मेथड कॉल कर लेता। नहीं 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 नहीं, यही तो फंक्शनैलिटी है। अब मान के चलो हमने बैंक बनाई थी ना, ठीक है, इस सब को हटाते हैं थोड़ा सा। सी, अभी मैं बैंक का क्या बना रहा हूँ, ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, bank B K equals to new bank, okay. See ये क्या दे रहा है, एरर दे रहा है, इसी फोल्डर में है। एरर क्यों दे रहा है? क्योंकि कभी भी ये याद रखना मेरी चीज, जब भी आपकी एब्स्ट्रैक्ट क्लास बन गई तो हम उसका ऑब्जेक्ट ही नहीं बना सकते, और जिस चीज का हम ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते उसको एक्सेस कैसे करेंगे, इट कांट बी पॉसिबल, ठीक है। तो हमारा एब्स्ट्रैक्ट तो नहीं होगा, ओके, बट फिर भी हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं है? Because we can create this thing, right. लेकिन अगर मैं यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट इस मेथड के आगे भी लगा दूं, okay, abstract read data, okay, now अभी मेरा क्या हो गया, अब ये एरर दे रहा है। क्यों एरर दे रहा है? ये एरर दे रहा है भाई abstract methods do not specify a body, method की बॉडी नहीं होगी, यानी कि यहाँ सिर्फ डिक्लेयर कर सकते हो कि यहाँ इस नाम का मेथड होना चाहिए बैंक में, बट इस नाम का यहाँ लॉजिक नहीं लिख सकते कुछ भी, तुम इसकी कोई बॉडी नहीं बना सकते, उसके अंदर रीड नहीं कर सकते। अभी तो मैंने सिंपल रीड प्रिंट कर रहा हूँ, मान लो डाटाबेस की कनेक्टिविटी से डाटा यहाँ पे बुला लिया होता तो, और वो किसी को मिल जाता तो, हाँ ना, उसने ऑब्जेक्ट नहीं बनाया, उसने कुछ अतड़म जतड़म लगा के रीड कर लिया, क्लास तक पहुंच गया, तो ये तो दिक्कत है ना। तो we can create abstract method, but इसमें क्या है, सी प्रॉब्लम सॉल्व, कोई एरर नहीं है अभी। बट इसमें प्रॉब्लम क्या है, अभी हम इसके अंदर जो भी हमारा मेथड है, ठीक है, मेंबर फंक्शन है, उसको हम विद लॉजिक भी लिख सकते हैं और विदाउट लॉजिक भी, डिपेंड करता है हम उसके आगे एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड लिख रहे हैं कि नहीं। तो अगर मैं सभी, सभी मेथड्स की, अभी ये क्या डिक्लेयर हुआ है, ओनली डिक्लेरेशन पार्ट, ऐसे ही मैं राइट का बना लूँ एब्स्ट्रैक्ट वॉइड राइट, ओके, अभी मैं सिर्फ यहाँ पे राइट कर सकता हूँ डेटा। नाउ अभी ये दोनों मेरी सिर्फ डिक्लेरेशन है कि ये मेरे मेथड हैं, एक्चुअल में डेफिनेशन तो नहीं है, कोई लॉजिक है नहीं। क्या रीड डेटा कहीं रीड कर रहा है डेटा? नहीं। कोई राइट वाला राइट कर रहा है डेटा? नहीं। नाम है कहीं? कुछ नहीं, ठीक है। अभी इससे क्या है, हम अब इससे क्या है, हम दो क्लास बना सकते हैं अलग अलग, जिसको रीड करवाना है रीड करवा दें, जिसको राइट करवाना है राइट। कोई एडमिनिस्ट्रेटर है, क्लास एडमिन बना दी हमने, तो वो अब मेरा राइट कर सकता है डेटा। कोई मार्केटिंग वाला है तो रीड कर सकता है डेटा, ठीक है, कॉल कर सकता है, हाँ भाई क्रेडिट कार्ड, ठीक है। तो फिर अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे बैंक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए आपको फीचर बनाना पड़ेगा, इसी में फाइल में कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो हम बनाएंगे क्लास, अभी मैंने क्लास बैंक को, तो क्लास अभी हम बना देंगे एडमिन, ठीक है, एडमिन। ये एक्सटेंड किसको करेगा, बैंक को, ठीक है, एक एक्सटेंड कीवर्ड लगा देंगे जो अब किसको करेगा, बैंक को। ये एक एरर दे रहा है, क्या एरर दे रहा है, this type admin must implement the inherited abstract method bank read data this ये राइट डेटा। तो अब भाई ये कह रहा है जो मैंने मेथड वहां पे डिक्लेयर करे हैं, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट क्लास में, उनको अगर तुम कर रहे हो इनहेरिट, यहाँ पर एक इनहेरिट कीवर्ड आया कि नहीं, इनहेरिटेड, ओके। नाउ अगर ये इनहेरिटेड आ गया, ये इनहेरिटेंस का अलग से एक और पिलर है, this is the fourth pillar जो भी हम पढ़ेंगे। बट अभी ये समझो हमने क्या है, एक बैंक के नए फीचर्स को क्या कर रहे हैं, एक्सटेंड करने जा रहे हैं, तो एक्सटेंड कीवर्ड बिल्कुल समझ आ रहा होगा, ठीक है। अभी हमको इंप्लीमेंट करना है, क्योंकि यहाँ पर इंप्लीमेंट ही है, मस्ट बी इंप्लीमेंट का मतलब इंप्लीमेंट करने ही होंगे। तो अभी मैंने जैसे डाला वॉइड रीड डेटा, ओके, अभी मुझे यहाँ पर बॉडी बनानी पड़ेगी, ठीक है। अभी भी एरर है, क्यों, राइट डेटा का, तो वॉइड राइट डेटा, ओके, सी अभी काम खत्म, वॉइड राइट डेटा। अब देखो, अब मेरे एरर चला गया क्या, कोई एरर नहीं है, लेकिन मैं बोल रहा हूं कि भाई एडमिन वाला क्या रीड भी कर सकता है और राइट भी कर सकता है, ठीक है। नाउ अभी मैं बोलूं कि मेरा क्लास है मार्केटिंग वाला बंदा, ओके, मार्केटिंग, मार्केटिंग वाला भी एक्सटेंड कर रहा है किसको, बैंक क्लास को, ठीक है, वो भी फीचर उसके पास भी तो बैंक की डिटेल्स चाहिए उसको, तो बैंक क्लास को ही लेगा बैंक से फीचर्स, ठीक है, बैंक कर दिया। ये भी स्टिल मार्केटिंग भी कर रहा है, अभी इसको भी सेम इंप्लीमेंट बोलेगा, ये देखो इंप्लीमेंट, ठीक है, इसको फिक्स कर देते हैं एकदम, ओके। सी अभी यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आ गया, ये खुद से मैंने लिख दिया जनरेटेड कोड ओवरराइड, ठीक है, this comes in the polymorphism, ठीक है।
And this is the override आ गया, and this comes in the under polymorphism. Polymorphism दो टाइप का होगा, ओवरलोडिंग, ओवरराइडिंग, तो रन टाइम और कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, ठीक है। उसमें हम ओवरराइड, ओवरराइड का मतलब नाम से समझो, ओवरराइड, ओवरराइड से दोबारा एक चीज़ समझो, वही सेम टू सेम हो रहा है। ओवरराइड का मतलब क्या, एक दोबारा से ओवरराइट, ओवरराइट मतलब दोबारा से उस चीज़ को दोबारा लिखा गया, उसके इंप्लीमेंटेशन को लिखा गया, ठीक है। अभी उसमें नई वैल्यूज़ को डाल दिया गया, ओवरराइड कर दिया, ठीक है। कुछ पुरानी चीज़ें थी, अब उसको दोबारा नई चीज़ों से रिप्लेस करना, ओवरराइड करना ही तो होता है, दैट इज कॉल्ड ओवरराइड, ठीक है। अभी इसमें मैं रीड और राइट, अब मान के चलो मेरे को मार्केटिंग वाला बंदा है, ठीक है, ये मार्केटिंग वाला बंदा है, अब ये राइट नहीं कर सकता, तो मैं यहाँ पर कोई एक्सेस दूंगा नहीं, ये इंप्लीमेंट कर नहीं पाएगा, ठीक है। ओनली यहाँ पर क्या कर पाएगा, ये रीड कर पाएगा, रीड वाला दे दिया, ठीक है। अभी भी ये हमारी हंड्रेड परसेंट नहीं हुई, जैसा हमने देख लिया। सेम एक लेयर पूरी जुड़ जाए जो ब्लूप्रिंट हो, ठीक है, उस ब्लूप्रिंट को, जैसे हमारे कोई ब्लूप्रिंट बनाता है इंजीनियर, उससे एक मिस्त्री आता है, उसको बिल्डिंग बनाता है, राइट, उसको उस ब्लूप्रिंट को इम्प्लीमेंट करता है, ठीक है, एक मिस्त्री, और उस मिस्त्री से जो बनाया घर है उसमें रहने जाते हैं हम, we are the objects, right. और हमारा एक घर हो गया, वो एक क्लास हो गई जिसमें हम जैसे लोग, बहुत सारे जानवर लोग रहते हैं, राइट, लड़ते रहते हैं हमेशा टाइम। नाउ अब ठीक है, ये हो गया क्लियर। अभी interface that is called blueprint actual, अभी वो चीज़ पढ़नी पड़ेगी आपको, तो उसके लिए क्या है, कुछ नहीं है, इंटरफेस कीवर्ड यूज होता है, इसमें चाहूँ इसमें भी यूज कर सकता हूँ, लेकिन मैं एक अलग से जोड़ूंगा, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूँ my bank dot Java, okay. Now इस बार मैं क्लास नहीं बनाऊंगा, भाई माई बैंक है, एरर दे रहा है, मैं लिखूंगा इंटरफेस कीवर्ड, ठीक, मेरा इंटरफेस बन गया। अब इसके अंदर ये हंड्रेड एंड वन परसेंट हमारा एब्स्ट्रैक्शन हो गया, क्योंकि यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन हो ही नहीं सकती। पिछली बार मैं किसी मेथड को लिख पा रहा था, उसके अंदर वॉइड प्रिंट मतलब बॉडी बना पा रहा था एक्चुअल में, तो इस बार मैं बॉडी नहीं बना पाऊंगा, ठीक है। सभी के सभी मेथड मेरे एब्स्ट्रैक्ट रहने वाले हैं। देखना चाहोगे, देखो मैं वॉइड वही मेथड डालते हैं, वॉइड मेथड, ठीक है, और ये मैंने बॉडी बनाई, सी एरर आ गया, पिछली बार नहीं आया था। देखना चाहोगे, बैंक क्लास है, यहाँ पर मैं जाऊंगा, ये देखो ये मेरा, यहाँ पर लिखते हैं हम वॉइड मेथड, ये देखो कोई एरर नहीं है, चला गया, ठीक है। बट मेरा ये माई बैंक में एरर आ रहा है, क्यों आ रहा है, क्योंकि देखोगे इसको ओवर किया, क्या लिखा है, abstract methods do not specify a body. ये सेम वही एरर है जब हमने एब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड लगा दिया था अपने मेथड के आगे, तो यहाँ पर ऑलरेडी एब्स्ट्रैक्ट हो गया सारी चीजें, अगर इंटरफेस में है तो, तो मैं बॉडी इसकी बना ही नहीं सकता, ठीक है, मेथड इसके अंदर मेथड की बॉडी बना ही नहीं सकता, ठीक है। तो अभी मेरे को कुछ रीड करना हो या राइट करना हो तो मैं राइट नहीं कर सकता, ओके। नाउ मुझे क्या करना पड़ेगा, दोबारा से अपनी क्लास बनानी पड़ेगी। कोई क्लास बनाई, क्लास मैं बना रहा हूँ, हम्म, तो क्लास मैंने बना दी एस बी आई, ठीक है, एस बी आई बैंक है जो एक्सटेंड करेगी पूरे मेरी बैंक के फीचर्स को, माय बैंक। अभी मैं ऐसे करूँगा, एरर आ गया, बोला एरर क्यों आया, सही तो किया हमने भी पिछली बार ऐसे ही किया है, ठीक है। देखो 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 जल्दी से देखो, है ना, क्लास एडमिन एक्सटेंड्स बैंक। नहीं, इस बार मैंने क्या बोला, ब्लूप्रिंट है। एक्चुअल में इंटरफेस क्या होती है, ब्लूप्रिंट, और इसको ये, ये इंजीनियर ने डिजाइन करके दिया, यानी कि एक मैनेजर है जिसने बोल दिया भाई ये सारी चीज़ें हमारे सॉफ्टवेयर में होनी चाहिए, ठीक है, तो उसको एक क्लास दे दी जाएगी। फिर इसके बाद ये वाला इंजीनियर ये बनाएगा, ये इंजीनियर ये बनाएगा, और ये इसके लिए दी जाएगी, ये इसके लिए दी जाएगी, कुछ ऐसा चल रहा है। लाइक एक मार्केटिंग वालों के लिए बना दो, एक उसके लिए बना दो, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एक्सटेंड्स नहीं होगा ना, तो आपको एक मिस्त्री मिला, यानी कि मिस्त्री बोले तो इंजीनियर अपना, है ना, सॉफ्टवेयर इंजीनियर। नाउ अब वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर क्या करेगा, एक क्लास एस बी आई है, ठीक है, एस बी आई रीड करके मान लो, एस बी आई रीड जो डेटा को रीड करती है एक्चुअल में, ठीक है, तो एस बी आई रीड करेगी, इम्प्ली तो इम्प्लीमेंट करेगी, एस बी आई रीड एक्चुअल में इम्प्लीमेंट कर रही होगी, जिसमें इम्प्लीमेंट्स कीवर्ड डाल देंगे, ठीक है, इम्प्लीमेंट्स कीवर्ड डाल देंगे। अभी फिर से एरर है, ये देखोगे ऊपर, इस पर मैं होवर करता हूँ, this type of S B I read must be implement inherited abstract method my bank dot write, ठीक है। अब वो कह रहा है भाई माई बैंक डॉट राइट, उसको एक बार हमारे को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, लो कर दिया, ठीक है। अभी ओवरराइड हो गया ये दोबारा। अभी मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा आराम से system dot out dot print L N, जो भी लिखना चाहो यहाँ लिख सकता हूँ S B I read. Okay now अभी मेरे को एस बी आई रीड का ऑब्जेक्ट बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। मैं चाहूँगा यहाँ पर जाकर अपना एस बी आई रीड यहाँ करूँगा ना, एस, मेरा पूरा ऑब्जेक्ट बन गया एस बी आई रीड करके, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। बट इसमें एक लेयर मेरी जुड़ गई, वो क्या जुड़ गई, माई बैंक में जाओ S B I read, S B I write के लिए फिर से मेरा एस बी आई राइट के अलग से एक और क्लास बनेगी, वो इम्प्लीमेंट करेगी मेरे को, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, बेसिक बेसिक जो मेरे मतलब मेथड बनने हैं, जो आगे काम होना है, ठीक है, जो भी है, ये रीड एक्चुअल में तो रीड यहाँ था, ठीक है, राइट लीव it, read write और भी मतलब डिस्प्ले, गेट आईडी, गेट वो वगैरह वगैरह जितने भी होंगे ना, सारा डिक्लेरेशन का पार्ट किस में होगा, इसके अंदर, ओनली डिक्लेयर्स ओनली। इनको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, हमारी क्लास। अभी देखो एरर दे दिया भाई, क्योंकि भाई अभी मैंने फिर सब तो नहीं किया ना इम्प्लीमेंट, जितने भी इंटरफेस में होंगे इन सबको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, ये वाला पंगा पड़ जाता है। नाउ अभी क्या बोला, डिक्लेयर्स ओनली, सिर्फ इंटरफेस के अंदर डिक्लेरेशन होगी और कुछ नहीं होगा, इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी। जब इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, कोई बंदा मेरी माई बैंक तक पहुंच जाता है तो उसको कभी कुछ मिलेगा ही नहीं, क्योंकि उसके अंदर कुछ भी इम्प्लीमेंटेशन है नहीं। तो it actually hide the implementation details. वो क्या है, एसेंशियल इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अब मैनेजर को, भाई मैनेजर को भी पूरा एक्सेस नहीं देना ना, और मैनेजर की वो कोई क्लास है तो मैनेजर को इतना पता है कौन रीड कर सकता है, कौन राइट कर सकता है, कौन क्या कर सकता है, उसको ये सब पता है, रीड राइट ये मेथड है, ठीक है, फ़ोन नंबर से सब कुछ है, लेकिन एक्चुअल में एक्सेस नहीं है उसके पास। उसके पास उसको पता है ये मेथड्स हैं जिसको अलग अलग बंदों ने उन लेवल पे एक्सेस है, उनको वो प्रोवाइड किया गया है। तो ऐसे एक बड़ा सॉफ्टवेयर बन रहा होता है, ठीक है। कभी भी आपसे कोई पूछे तो आपको क्या बोलना है, सिंपल माई बैंक, आपने जैसे इंटरफेस बना दिया है, इसको इंप्लीमेंट कर रहे होंगे इंप्लीमेंट कीवर्ड के साथ, ठीक है। और या फिर आप एक्सटेंड कर दोगे, कब करोगे एक्सटेंड, जब आपने क्लास बनाई है एब्स्ट्रैक्ट और उसको हम कर रहे हैं एक्सटेंड, ठीक है। ओके, एब्स्ट्रैक्ट क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा और इंटरफेस का भी कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता। जैसे मैंने ये बनाया माई बैंक, ठीक है, मैं यहाँ पर जाऊँगा, मैंने आपको दिखाया था किसका, एब्स्ट्रैक्ट क्लास का नहीं बना था, देखो माई बैंक, क्योंकि अगर मैंने ऑब्जेक्ट बनाने को दे दिया तो एक्चुअल में तो मैं एक्सेस कर पाऊंगा उसकी वैल्यूज को, उसके मेथड्स को, मैं तो नहीं चाहता हूँ ना। तो माई बैंक को न्यू माई बैंक, देखो it is getting error, right. तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इंटरफेस का कभी ऑब्जेक्ट नहीं बनता, एब्स्ट्रैक्ट क्लास का कभी ऑब्जेक्ट नहीं बनता, बट इंटरफेस से हम 100% एब्स्ट्रैक्शन अचीव कर सकते हैं। ओके, सो जैसे हमने देख लिया, अब एब्स्ट्रैक्ट क्लास का हम कोई ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, ठीक है, लेकिन हम क्या कर रहे थे, उस एक्सटेंड कर रहे थे किसी और क्लास के अंदर। इस प्रोसेस को बोल देते हैं इनहेरिटेंस। इसने क्या किया, एक्चुअल में जो चीज़ बैंक के पास थी अब वो एडमिन के पास भी आ गई, ठीक है। तो अभी रियल लाइफ एग्जांपल समझाता हूँ। This is the third pillar of the OOPS, that is called inheritance. Let's see.